तो कैसे हो मेरे दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छे से रख रहे हो। आज है 1 दिसंबर, देखते ही देखते पूरा जो साल है वो आप लोगों के हाथ में से रेत की तरह फिसल चुका है। अब देखने वाली बात ये होगी कि अब आप लोग इस महीने को कैसे निचोड़ने वाले हो। डिस्कशन बहुत शानदार रहने वाला है, काफ़ी कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे। ये एक पर्टिकुलर वीडियो एक बच्चे के द्वारा शेयर की गई यहाँ पर, इसके बारे में आप लोगों से डिस्कस करूंगा कि आज की डेट में सोशल मीडिया पर वायरल होने के लिए लोग क्या-क्या कर रहे हैं। इसी के साथ में हम लोग बहुत ही शानदार आर्टिकल डिस्कस करेंगे कि आज के बाद में अगर कोई चीटिंग करता हुआ एग्जाम के अंदर में पाया जाएगा तो यहाँ पर क्या-क्या दिक्कतें झेलनी पड़ सकती हैं। मतलब लाइफ टर्म इंप्रिजनमेंट भी हो सकता है, तो हम नहीं कहते कि एक तरीके से पूरी उम्र के लिए जेल के अंदर बंद। और उड़ीसा ने भी बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव स्टार्ट किया है, जानेंगे इसके बारे में कुछ। यहाँ पर बेसिकली इलेक्शन के पोल के बारे में बात की जा रही है। इसी के साथ में यहाँ पर यूएसए ने हमारे ऊपर क्या चार्ज लगाए हैं उसको लेकर एक आर्टिकल भी है और Editorial भी है, तो काफी अच्छे से हम लोग इसके ऊपर भी नजर यहाँ पर डालेंगे। बाकी और भी कई सारे आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलेंगे। आज इंपॉर्टेंट डे भी है, वर्ल्ड डे के बारे में जानेंगे और आज आप लोगों के लिए मूवी भी रिलीज हो रही है, तो कौन-कौन सैम बहादुर देखने जा रहा है जरूर जाना, टाइम मिले तो। इसी के साथ में बात करेंगे ट्रांसप्लांट के बारे में, क्या किस तरीके से बॉडी के अंदर में जो हम लोग अंगदान को महादान बोलते हो वो क्या-क्या चीजों को देखने को मिलता है। और भी बहुत सारे छोटे-छोटे आर्टिकल है, साइमल्टेनियस सिलेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, काफी तसल्ली में बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा इसके बारे में। इसी के साथ में और भी छोटे-छोटे आर्टिकल भी कई सारे आप लोगों को देखने को मिलेंगे। ईरान ने एक मिसाइल जो कि पब्लिकली रख दी है लाकर, हाइपरसोनिक क्या होती है, हाइपरसोनिक मिसाइल वगैरह, उसके बारे में सारी बातें मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूं। इसी के साथ में यहाँ पर हम लोग बात करेंगे ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी जो फंड है उसके बारे में, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी आप लोगों के देखने को मिलेंगे, तो आप लोग अच्छे से इसको देखिएगा। इसी के साथ में हम लोग बात करेंगे इंडियन जो ओशियन टूना कमीशन है, आखिर ये क्या है, इसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा। अभी एक न्यूज, एक बेसिकली रिवर न्यूज में आ गई है जिसका नाम है तुंगभद्रा। आखिर क्या है, क्या रीजन है तुंगभद्रा में किस तरीके से बच्चा डूब गया यहाँ पर एक तरीके से, तो क्या रिवर है उसकी बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन हम लोग यहाँ पर समझेंगे, इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। इसी के साथ में हम लोग बात करेंगे प्रोजेक्ट 15 बी के बारे में, तो ये किससे रिलेटेड है, ये है आईएनएस इम्फाल से रिलेटेड, इसके बारे में मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा। एनसीसी के बारे में बहुत ही बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, ये पीआईबी की न्यूज है और यहाँ पर इससे रिलेटेड कमेटी भी हम लोग डिस्कस करेंगे। क्या आप में से कभी किसी ने एनसीसी ज्वाइन की है, येस या फिर नो, तो आप लोग भी अपना जो बेसिकली एक्सपीरियंस है आप लोग यहाँ पर शेयर कर सकते हैं। इसी के साथ में यहाँ पर इंटरनेशनल शुगर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में जानेंगे, हमारे देश में कहाँ कहाँ पर गन्ने को लेकर क्या क्या बातें हैं वो भी हम लोग समझेंगे। तो इंटरेस्टिंग ये भी एक आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में हमारे देश के अंदर में अब हम लोग अपने द्वारा निर्मित जो बेसिकली हथियार या फिर जो भी वेपन वगैरह या फिर जो हेलीकॉप्टर वगैरह वो खरीदेंगे तो ये हमारे लिए बहुत ही गर्व की बात है। और, और भी कुछ आर्टिकल हैं इक्का दुक्का, उनके बारे में बात करूंगा और फिर लास्ट में वोकेबलरी वगैरह देखेंगे।
तो ये है आज का डिस्कशन जो कि बहुत ही शानदार रहने वाला है, ठीक है। इसी के साथ में एक मोटिवेशनल कोटेशन भी होगी आप लोगों के सामने, जिसको देखकर आप लोगों के अंदर में जोश भरेगा। बोला ये जा रहा है कि बुरी आदतें अगर वक्त पर नहीं बदली जाएं तो वो आदतें अक्सर आप लोगों का वक्त बदल देती हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब मैं आप लोगों को अभी बताऊंगा, उससे पहले पहले आप लोगों को यहाँ पर इसके बारे में बात करता हूं। अभी रिसेंटली आप लोगों को सोशल मीडिया पर वायरल होने के चलते बहुत सारे लोग क्या हैं वो उल्टी सीधी हरकतें कर रहे हैं। आप लोगों ने देखा होगा रिसेंटली, अभी मैंने डिस्कस भी आप लोगों से किया था, एक दूसरे के मुंह में जो है कोई चाय डाल रहा है तो कोई पेप्सी कोला डाल रहा है, उसमें जो है नहीं फैन गुबा भिगो भिगो कर खा रहे हैं, मतलब कुछ भी, मतलब मेट्रो के अंदर में क्या क्या हरकतें चल रही हैं, वो एक हनीमून स्पॉट बना हुआ है। इसकी वजह से जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसमें आप लोग सोच के देखो कितनी उम्र के लोग रहते हैं, बुजुर्ग भी रहते हैं वहां पर, बच्चे भी रहते हैं। उनका जो एक तरीके से एक इंपैक्ट होता है माइंड पर, वो क्या देखने को मिलता होगा। बुजुर्ग ये सोचते होंगे यार दुनिया कैसी होती जा रही है, और बच्चे ये सोचते होंगे अच्छा ऐसी भी दुनिया होती है। तो ये बहुत ही एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। अगर शादी करने की बात है तो कोई भी अपना जो जैसे कि मंदिर वगैरह हो गया, फिर कहीं पर भी आप लोग एक नॉर्मल प्लेस पर जाकर शादी कर सकते हैं। अगर ट्रेन के अंदर में शादी करें तो इसका इंपैक्ट क्या देखने को मिलता है, आप लोग खुद देख के देखो कि लोग जो हैं वो आसपास में कितने लोग यहाँ पर परेशान होते हुए नजर आएंगे। तो ये एक बहुत ही एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि मतलब एक जो पब्लिक के लिए व्यवस्था बनाई गई है उस पर काफी नेगेटिव इंपैक्ट डालने वाला है। आप लोग ही क्या रहे हैं यहाँ पर, क्या आप लोगों को नहीं लगता है अभी आप, आप लोगों को पता होगा हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा भी कमेंट किया गया अभी यहाँ पर, हालांकि उनका कमेंट दूसरा था कि हमारे देश के अंदर में आज के डेट में जो अमीर जो सोसाइटी के जो लोग हैं वो क्या करते हैं, विदेशों में जाकर आज की डेट में वो अपनी शादी कर रहे हैं। तो हमारे ही देश में अगर शादी की जाए तो शादी एक इतना बड़ा बिजनेस है जो हमारे ही देश में कंट्रीब्यूट करेगा। आप लोग खुद सोचो, अगर कोई इंसान आज की डेट में फॉरेन में जाकर शादी करता है तो फॉरेन में जाकर शादी करेगा किसी भी एरिया में, तो वहां पर जाकर वो कोई भी प्रॉपर होटल बुक करेगा, वहां पर प्रॉपर शादी का पूरा अरेंजमेंट करेगा। वहां पर सोच के देखो शादी में कितनी सारी चीजें लगाई जाती हैं, वो सारी की सारी चीजें जो हैं वो विदेशों में जाकर विदेशी धरती पर इंसान जो है वो खरीदेगा और फिर वहां पर उनकी इकोनॉमी में कितना ह्यूज कंट्रीब्यूशन देखने को मिलेगा। आज की डेट में जैसे शादी का मौसम आता है तो आप लोगों को देखने को मिलता है कितनी सारी शादियां हो रही होती हैं, तो उसकी वजह से कितने सारे लोगों का जो है घर चलता है। इवन, इवन सड़कों पर अगर आप लोग देखेंगे जो लाइट पकड़ने वाले भी होते हैं उनका भी वहां पर घर चलता हुआ आप लोगों को नजर आता है, ठीक है। तो वहां पर शादी में टेंट लगाने वाले या फिर बर्तन या वो सारा जो भी अरेंजमेंट करने वाले, कार्ड प्रिंटिंग मशीन, आने जाने के लिए व्हीकल का इस्तेमाल होता है, जो जहां पर रुकते हैं वहां पर होटल का इस्तेमाल होता है। तो शादी एक बहुत ही बड़ी इंडस्ट्री के तौर पर यहाँ पर हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा बोला गया कि क्यों ना शादी अपने ही देश में किसी अच्छी लोकेशन को देखकर आप लोग करें, इससे लोकल लेवल पर भी काफी फायदा होगा इकोनॉमी को लेकर। और इसी के साथ में यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि हमारा पैसा हमारे ही देश में रह जाएगा। तो एक वो भी तरीका है चीजों को सोचने का। तो सबके अपने अपने नजरिए हैं, आप लोगों का क्या नजरिया है इसके बारे में आप लोग अपनी राय बता सकते हैं।
पहले तो ये बताइए आप में से शादी कौन कौन करना चाहता है? अगर करना भी चाहता है तो क्या किसी ने कोई प्लानिंग कर रखी है कि हाँ भाई साहब हम तो यहाँ पर करेंगे और ऐसे करेंगे? <laughs> तो सबके अपने अपने नज़रिए होते हैं चीज़ों को देखने के। आप लोगों का क्या नज़रिया है, आप लोग अपना नज़रिया बेसिकली अगर पब्लिकली चाहें तो शेयर कर सकते हैं और अगर प्राइवेट है तो प्राइवेट रखिए। बाकी इंपॉर्टेंट बात है, देखो नया महीना स्टार्ट करेंगे नए जोश के साथ में, और उसमें यह बोला गया कि बुरी आदतें अगर वक्त पर नहीं बदली जाए तो वे आदतें अक्सर आप लोगों का वक्त बदल देती हैं। अगर रेगुलरली आप लोगों की आदत है कि नहीं यार टाइम पर नहीं सोना है, टाइम पर नहीं उठना है, रेगुलरली आप लोगों की आदत है कि कुछ भी कर लो अपना जो डिसाइड किया था वो पूरा नहीं करना है, रेगुलरली आप लोगों की चीज़ों को पोस्टपोन करने की आदत है, तो यकीन मानना ये आदतें एक दिन आप लोगों को बर्बाद करके बैठ जाएंगी। और अगर ये आदतें आज ही आप लोगों ने बदलना स्टार्ट कर दिया तो ये आदतें आप लोगों की ज़िंदगी में ऐसा शानदार चेंज लेकर आएंगी कि लोग भी आप लोगों को बोलेंगे भाई किस चक्की का आटा खाते हो। आप लोग आज की डेट में मैक्सिमम लोग फ्रस्ट्रेट होते हुए नजर आते हो कि यार ज़िंदगी पता नहीं कैसी चल रही है, पेपर पे पेपर दिए जा रहे हैं, रिजल्ट आ नहीं रहा है, किस तरीके से कहां पर दुनिया जा रही है कुछ समझ में आ नहीं रहा है, सब आगे निकलते जा रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि हमारी ही गड्डी रुकी हुई है। ये इंसान को तब फील होता है जब इंसान का अपने ऊपर फोकस नहीं होता है। और जो भी आज की डेट में आप लोगों की लाइफ में आप लोगों को देखने को मिल रहा है, यकीन मानो जो अब तक आप लोगों ने कर्म किए हैं या फिर अगर उल्टी सीधी हरकतें की हैं, उन्हें कहते हैं बड़े बुजुर्ग कहते हैं कुकर्म किए हैं, उनका रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिल रहा है। अगर आज से ही आप लोग अपना कोई भी चीज अगर चेंज करना चाहेंगे तो आप लोगों को आने वाले 10, 15, 20 दिनों के अंदर ही आप लोगों को रिजल्ट देखना स्टार्ट हो जाएगा। आप लोगों को यकीन नहीं होगा, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कि आज की डेट में डिसिप्लिन फॉलो करना स्टार्ट कर चुके हैं। और यहाँ पर जिस दिन से यहाँ पर ये चैलेंज मैंने स्टार्ट किया, बहुत सारे बच्चे मुझे मैसेज करते रहते हैं कि सर मेरा चैलेंज पूरा हो गया, और यहाँ पर उनकी लाइफ में एक बहुत ही शानदार चेंज आप लोगों को नजर आएगा। ये तो मैंने सबके लिए बताया था, मैंने कुछ चुनिंदा बच्चों के लिए थोड़ी ना बताया था, मैंने सबके लिए बताया था, पर लेकिन चेंज उसी की लाइफ में हो रहा है जो इसको इंप्लीमेंट कर रहा है। आप लोग खुद देख लो, मैं क्वेश्चन लिखने के लिए आंसर तो सबको देता हूं यार, पर लेकिन लिखते कौन है, जो लिखते हैं उन्हीं का बेसिकली लगेगा कि हाँ किस तरीके से आंसर लिखना है। आज की डेट में मैं सबको बोलता हूं कि यार मॉर्निंग में उठ के 15 20 30 मिनट एक्सरसाइज कर लो, पर जो करते हैं उन्हीं की बॉडी पर इंपैक्ट देखने को मिलेगा। ऐसा थोड़ी ना कि एक्सरसाइज आप लोग सारे करोगे और मैं आर्नोल्ड बन जाऊंगा बैठा बैठा, या मेरे सिक्स पैक ऐप निकल के आ जाएंगे आप लोग की एक्सरसाइज करने की वजह से। तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, और ये अच्छा है पॉसिबल नहीं है, वरना भाई साहब ऐसे आलसी लोग देखने को मिलते हैं, किसी भी ऐसे इंसान को पकड़ते जो एक्टिव है कि तू एक्सरसाइज कर लेना मेरी बॉडी फिट हो जाएगी। समझ रहे हैं आप लोग क्या क्या हरकतें देखने को मिल सकती थी। तो डिसिप्लिन एक ऐसी दवाई है जो रिसेंटली आप लोगों को हो सकता है कि स्टार्टिंग में कड़वी लगे, पर लेकिन जो उसका रिजल्ट होगा ना वो इतना शानदार होगा कि आप लोगों का तन मन धन सारी चीजें आप लोगों को अपनी एक प्रोग्रेसिव वे में चलती हुई आगे नजर आएंगी। और मुझे तो हमेशा एपीजे अब्दुल कलाम सर की यार वो कोटेशन याद आ जाती है कि आप लोग अपना फ्यूचर नहीं चेंज करते, गारंटी है कि आप लोग अपना फ्यूचर चेंज नहीं कर सकते क्योंकि आप लोग फ्यूचर में जा नहीं सकते हो। पर हाँ, इस बात की भी गारंटी देता हूं, ये एपीजे अब्दुल कलाम सर के द्वारा बोला गया था, अगर आज ही आप लोग अपनी आदतें चेंज कर दोगे तो इस बात की तो मैं गारंटी देता हूं कि आप लोग का फ्यूचर जो है वो बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो ये चीज आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। तो इंसान की आदतें जो हैं वो उसका फ्यूचर बना रही होती हैं। जो कहते हैं फ्यूचर चेंज नहीं होता है, भाई साहब आदतें चेंज करके देखो, फ्यूचर चेंज ना हो जाए तो मुझे बता देना। तो ये छोटी छोटी बातें जो हैं ये इंसान की जिंदगी में इतना बड़ा चेंज लेकर आती हैं। डेली अगर आप लोग डेली अगर आप लोग एक किलोमीटर चलना भी स्टार्ट कर देना, दौड़ने की बात नहीं कर रहा हूं, आप लोग अपनी बॉडी में एनर्जी का लेवल देखना। डेली अगर आप लोग 10 से 15 मिनट जैसे कि लाइब्रेरी में बैठे रहते हैं तो कोशिश किया करो धूप में निकलो, तो आप लोगों की बॉडी में कभी विटामिन डी की कमी नहीं होगी, एनर्जी आप लोगों को फील होगी। अगर जैसे आप लोग बैठे रहते हो लाइब्रेरी में और गहरी गहरी सांस ले लो आप लोग हर एक घंटे के बाद में, तो आप लोगों को जबाइयां आनी बंद हो जाएंगी, क्योंकि वो ये बताता है कि आप लोगों की बॉडी के अंदर में ऑक्सीजन की कमी है। एक एक घंटे डेढ़ डेढ़ घंटे पर एक गिलास पानी पी लो तो आप लोगों की बॉडी आप लोगों का साथ ऐसे देगी जैसे कोई गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड भी साथ नहीं देगा। तो ये आप लोगों की छोटी छोटी जो बातें हैं ना, ये आप लोगों की जिंदगी को इतना शानदार बना देंगी। ये मत बोलो कि मुझे आठ घंटे पढ़ना है, ये बोलो कि बस मुझे अभी बैठ के आधा पौना घंटा पढ़ना है, मजा आने लगेगा, फिर डूबते चले जाओगे। एक वीडियो बनाई मैंने कल, एनसीईआरटी कैसे पढ़ें, ठीक है, एनसीईआरटी कैसे पढ़ें वो एक अलग बात है, वो वीडियो है कि आप लोग कोई भी बुक कैसे पढ़ें। तो आप लोगों ने जिसने वो वीडियो देखी है तो आप लोगों को पता चल गया होगा किताब को पढ़ने का सबसे शानदार तरीका कौन सा होता है। अगर नहीं देखी है तो आप लोग देखना आप लोगों को किताब पढ़नी कैसे चाहिए, उसमें वो बताने की कोशिश की है मैंने, और उससे आप लोगों की लाइफ में क्या चेंज आएगा आप लोग उसको पकड़ पाओगे। तो ये वो चीजें हैं जो जो इंप्लीमेंट कर लेगा वो मजा लेता हुआ नजर आएगा, और जो इंप्लीमेंट नहीं करेगा वो मजा नहीं लेगा। आप लोग खुद सोचो, आप लोगों ने मॉर्निंग में अभी डिसाइड किया कि टाइम पर आकर वीडियो देखनी है, आधे ऐसे भी बच्चे होंगे जो कि यहाँ पर जब वीडियो खत्म होगी तब आ रहे होंगे, ठीक है, ऐसा नहीं कि वो बहुत कुछ काम कर रहे होंगे, बस वही है कि आलस होगा कि नहीं यार अभी देखेंगे तभी देखेंगे। तो ये चीजें होती हैं जो आप लोगों को बेसिकली बर्बाद कर रही होती हैं। तो ये आलस को उखाड़ कर फेंको अगर जिंदगी में चाहते हो, क्योंकि जैसे जैसे सर्दी का मौसम आएगा ये आलस आप लोगों की बॉडी में और गहराई तक घुसता हुआ आप लोगों को नजर आएगा। तो आप, आप, आप सोच लो आप लोग क्या कर रहे हैं। बाकी फीडबैक दे देना, जैसे भी वीडियो आप लोगों को लगे फीडबैक बता देना, लाइक या डिसलाइक कर कर, आप लोगों की श्रद्धा है, आस्था है, जो भी है आप लोग बता देना। पर लेकिन मैं आप लोगों के लिए शानदार डिस्कशन लेकर आऊंगा जिसमें बहुत ही कुछ आप लोगों को जानने को मिलेगा। स्टार्टिंग में यहाँ पर सबसे पहले जो मैं आप लोगों से बात करूंगा वो करूंगा यहाँ पर गवर्नर साहब के बारे में और पर्टिकुलर एग्जाम के बारे में। आप लोगों ने देखा होगा किसी भी स्टेट के अंदर में आप लोग किसी भी एग्जाम के बारे में बात कर लो तो वो एग्जाम तो कंडक्ट करा देते हैं, हालांकि टाइम पर नहीं होता है कई बार, पर कंडक्ट कराने के बाद में उसके अंदर में चीटिंग चलती हुई नजर आती है। जैसे नहीं ट्वेल्थ फेल मूवी आप लोगों ने देखी, किस किसी ने देखी, उसमें बाकायदा सामूहिक चीटिंग के बारे में बात की जा रही है। टीचर बाकायदा बोर्ड पर लिखकर कह रहा है कि यहां से टैप लो और आराम से आप लोग फर्स्ट डिवीजन लेकर आओ। क्यों? क्योंकि विधायक साहब का कॉलेज था, स्कूल था बेसिकली। तो इसके चलते अभी झारखंड के द्वारा जो शानदार स्टेप उठाया गया है उससे बहुतों की जो पतलून है वो गीली होने वाली है। बोला यह गया कि अगर कोई भी चीटिंग करता हुआ पाया जाएगा तो उसको लाइफ टर्म इंप्रिजनमेंट देखने को मिलेगा, यानी कि ता उम्र कारावास में, यानी कि सलाखों के पीछे यहां पर वो जो इंसान है या वो जो ऑर्गेनाइजेशन है वो सड़ता हुआ आप लोगों को नजर आएगा।
ये जो बिल है, इस बिल में क्या क्या बातें अभी यहाँ पर गवर्नर साहब के द्वारा इस बिल के प्रोविजन को क्लियर कर दिया गया है। इंटरेस्टिंग चीज क्या है यहाँ पर, वो मैं आप लोगों को ये बताता हूँ। इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पर यह कि झारखंड के जो गवर्नर साहब हैं उन्होंने यहाँ पर एक पर्टिकुलर बिल को क्लियरेंस दे दिया है जिसका नाम है Jharkhand competitive exam measure for the control and the prevention of the unfair means in the recruitment bill 2023। यानी कि जो रिक्रूटमेंट प्रोसीजर है वो अनफेयर नहीं एक तरीके से होना चाहिए, फेयर होना चाहिए। अगर उसमें कोई भी किसी भी तरीके की गड़बड़ पाई जाती है तो यहां पर लाइफ इंप्रिजनमेंट और 10 करोड़ तक का फाइन लग सकता है। यानी कि आने वाली पुरखे भी जो है ना वो यहां पर पैसे एक तरीके से पे करते हुए नजर आएंगे अगर किसी ने ये हरकतें कर दी। अब इसमें भी इन्होंने अलग अलग तरीके से इसको डिवाइड किया है। हालांकि यहां पर ये पर्टिकुलर जो बिल लेकर आया गया, ये पर्टिकुलर जो कानून बनाया गया, इसको लेकर जो अपोजिशन की पार्टी है उन्होंने यहां पर इसको क्या बोला, इसको रॉयल्ट एक्ट बोला। रॉयल्ट एक्ट के बारे में आप लोगों को पता है ना किस ड्यूरेशन में लाया गया था, जरा बताइए मुझे, आप लोग साल बताइए। उसमें सबसे खतरनाक चीज ये देखने को मिल रही थी कि उन्होंने कहते हैं कि झट मंगनी फट बिया वाली बात कि इंसान को पकड़ो और जेल में डाल दो, यानी कि ना तो कोई एक तरीके से तारीख, ना कोई केस, ना कोई सुनवाई, बस इंसान को उठाओ और जेल में डाल दो। तो उसको एक तरीके से ब्लैक कानून के तौर पर देखे जाते हैं, जिसको आप लोग रॉयल्ट एक्ट की बेसिकली कैटेगरी में भी यहां पर रखते हो, ठीक है। तो ये जो रॉयल्ट एक्ट था ये हमारे देश में, हमारे देश के जो स्वतंत्रता सेनानी थे उनको कंट्रोल करने के लिए यहां पर बनाया गया था। पर लेकिन यहां पर चीटिंग को कंट्रोल करने के लिए बनाया गया है। पर लेकिन यहां पर जो ये बनाया गया है तो वो दूसरी पॉलिटिकल पार्टी है, बीजेपी यहां पर अपोजिशन में बैठी है, तो उन्होंने बोला इसको काला कानून, ठीक है। तो इसके चलते यहां पर ये न्यूज में आ गया है। एग्जैक्टली रॉयल्ट एक्ट जो है उसके बारे में आप लोग याद रखिएगा, ये एक ऐसा कानून था जिसके अपोजिट में आप लोगों को पता है कि जलियांवाला जो कांड देखने को मिला था उसी के अपोज में यहां पर लोग जो है सत्याग्रह कर रहे थे। आप लोग बताइए दो पर्टिकुलर लीडर कौन से थे जिनको पकड़ा गया था, जिसके लिए लोग जो हैं वो वहां पर आ गए थे। बेसिकली जलियांवाला जो इंसिडेंट वहां पर देखने को मिला था, दो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी को पकड़ा गया था, ठीक है। तो उन पर्सनैलिटी को छुटाने के लिए उनके द्वारा प्रोटेस्ट किया गया था कि हाँ इनको छोड़ो, तो उसके चलते यहां पर यह पूरा इंसिडेंट आप लोगों को देखने को मिला था। तो उसके चलते वो रॉयल्ट एक्ट था यहां पर। तो आप लोग यहां पर याद रखना, रॉयल्ट एक्ट 1919 में यहां पर हमारे देश के अंदर में अंग्रेजों के द्वारा लाया गया था, हमारे देश के जो बेसिकली स्वतंत्रता सेनानी थे उनको कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। तो ये एक बेसिक चीज आप लोग यहां पर याद रखिएगा। सत्यपाल किचलू थे एक, तो दूसरे का नाम आप लोग बताइए, देखता हूं कौन कौन बताता है। तो यहां पर अभी क्या क्या प्रोविजन है मैं आप लोगों को ये बता देता हूं। अगर कोई स्टूडेंट चीटिंग करते हुए पाया जाता है, पहली बार उसको पकड़ लिया, तो पहली बार पकड़ने के बाद में 5 लाख का तो फाइन लगेगा और 1 साल तक की जेल की सजा होगी। अगर वो बदतमीज फिर भी नहीं सुधरा तो यहां पर दूसरी बार में यहां पर उसको 10 साल का फाइन देना पड़ेगा और ये 1 साल से बढ़कर 3 साल की सजा हो गई। ये तो है बच्चे के बारे में, अगर कोई बच्चा ऐसा कुछ करता हुआ पाया जाता है, ठीक है।
और अगर ये पे नहीं किया गया जो फाइन है ये वगैरह, तो ये फाइन जो है ये आप लोगों को बढ़ता हुआ नजर आएगा और सजा भी जो है वो यहाँ पर और आप लोगों को बढ़ती यहाँ पर नजर आएगी, ये आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। यानी कि ये फाइन भी पे करना है, अगर कोई पे नहीं करेगा तो उसकी सजा भी जो है वो इंक्रीज हो जाएगी, ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। सर ये याद रखिएगा यहाँ पर सैफुद्दीन और सत्यपाल ये दो पर्टिकुलर पर्सनैलिटी थे, तो इनके नाम याद रखिएगा, सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल मलिक, ठीक है। तो ये थे रॉयल एक्ट के बारे में जब मैंने आप लोगों से बात की, इनके लिए जलियांवाला बाग के अंदर में वो प्रोटेस्ट वगैरह जो वहां पर देखने को मिले थे और जो इतना इंसिडेंट एक ऐसा था जो कि पूरे देश को दहला दिया। इसी के बाद में मैंने आप लोगों को बताया था 1922 में फिर गांधी जी के द्वारा भी बोला गया था कि भाई साहब हमको हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना देने दो और हमने अपना संविधान अपने आप बनाना है, आथू हमको तुम लोग चाहिए ही नहीं। तो ये चीजें उस टाइम पर देखने को मिली थी, ठीक है। तो यहां पर अगर मैं बात करूं तो अगर इंडिविजुअल कोई बच्चा ये हरकतें करता पाया जाता है तो उसका करियर बर्बाद है, ये समझो। 10 साल तक किसी भी एग्जाम में वो नहीं बैठ पाएगा आने वाले टाइम में। और यहां पर फाइन और साल की सजा भी है, वो मैंने आप लोगों को बता दी। पर लेकिन अगर ये हरकतें कोई प्रिंटिंग प्रेस करती है, यानी कि जहां पर क्वेश्चन पेपर प्रिंट कराया जाता है, अगर वो उसको लीक कर देती है, एग्जामिनेशन सेंटर पर जो लोग हैं वो उसको लीक कर देते हैं, या फिर यहां पर कोई कोचिंग सेंटर है वो यहां पर हरकतें करता है, ट्रांसपोर्ट वाला कोई जो पेपर को लेकर एक जगह से दूसरी जगह पर लेकर जा रहा है वो ये हरकतें करता हुआ पाया जाता है, तो यहां पर तो भाई साहब इनकी किडनी भी निकाल लेंगे। मतलब पनिशमेंट की जो रेंज है यहां पर वो 10 साल है, लाइफ इंप्रिजनमेंट 10 साल से लेकर लाइफ इंप्रिजनमेंट है यहां पर, और 2 करोड़ तक से लेकर 10 करोड़ तक का फाइन है, यानी कि 10 साल से लेकर लाइफ टाइम तक का जेल में सड़ सकता है और 2 करोड़ से लेकर 10 करोड़ तक का फाइन भी उसको भरना पड़ सकता है। ये यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। और ये आप लोगों के सामने जो यहां पर ये चीज निकल कर आ रही है, इसमें सबसे ज्यादा फायदा क्या देखने को मिल रहा है, ये एक डिटरेंस क्रिएट करेगी कि आप लोग खुद सोच के देखो यार, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि अपने घर की आस लिए हुए, अपने घर की एक तरीके से पूरी कंधे पर रेस्पॉन्सिबिलिटी लिए हुए घंटों लाइब्रेरी में बैठकर अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, जैसे तैसे कर कर अपना एग्जाम निकालने की कोशिश करते हैं, और साइड में क्या करते हैं, चीटिंग करने वाले चीटिंग करके निकल जाते हैं इमीडिएटली। तो इससे क्या होता है, इससे जो हकदार है उसको वो चीज नहीं मिल पाती है, चीज कोई और उठाकर ले जाता है। तो ये प्रोविजन जो है ये इस तरीके से है जो कि शानदार है, ठीक है। <laughs> एक बच्चा कह रहा है कि सर ये प्रोविजन पॉलिटिशियन के लिए भी होने चाहिए अगर वो हरकतें करते हुए पाए जाते हैं। एग्जैक्टली होने चाहिए यार, यहाँ पर बिल्कुल होने चाहिए, क्योंकि मैक्सिमम अगर कहीं भी चीटिंग होती है तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे में पैसा पॉलिटिशियन तक भी पहुंचता है, आप लोगों को पता है ये सारी बातें, ठीक है। बिहार के अंदर तो आप लोग खुद देख लो, बिहार के अंदर तो बाकायदा वीडियो वायरल हुई थी ऐसे कि बच्चे बोलते हुए पाए जाते हैं यहाँ पर कि इतने में दे दो तो ऐसा ही बन जाएंगे और इतने में दे दो तो आप लोगों को ये पोस्ट मिल जाएगी। ये बाकायदा इंटरव्यू पड़ा हुआ है ऑनलाइन, अगर यूट्यूब पर आप लोग देखोगे तो। ये कंडीशन आज की डेट में देखने को मिल रही है। तो अगर कोई हरकत करता है तो उसकी सजा मिलनी चाहिए। अभी एक मूवी आ रही है जो कि भोपाल गैस त्रासदी के ऊपर आ रही है। वो मूवी हालांकि मतलब मूवी थिएटर में इस रिलीज नहीं होगी, वो मूवी जो है ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आ रही है। उसका एक डायलॉग मुझे बड़ा ही शानदार लगा जब मैं उसका बेसिकली उसका वो एडविट उसका ट्रेलर देख रहा था, उसमें ये बोला गया कि आज की डेट में सबसे ज़्यादा दिक्कत यहाँ पर ये देखने को मिलती है हमारे देश में कि गुनाहगार जो हैं वो बिना सजा काटे बच जाते हैं, ठीक है, और बेगुनाह जो हैं वो प्रॉब्लम झेलते हुए नजर आप लोगों को आते हैं। तो इसकी वजह से यहाँ पर यानी कि एक तरीके से आप लोग ये बोलो जो गुनाहगार है उनको सजा नहीं मिलती है, मतलब डायलॉग बेसिकली ऐसा था कि ना तो गुनाहगार को सजा मिलती है और ना ही जो गुनाह को रोकने वाले हैं उनको कोई अप्रिशिएट करता है, उनकी कोई बड़ाई करता है, इसीलिए देश के अंदर में दिक्कतें देखने को मिलती है। तो अगर ये चीज रोकनी है तो यहाँ पर इसके ऊपर काम करना पड़ेगा। आप लोगों की क्या राय है, आप लोग अपनी राय यहाँ पर बता सकते हैं, ठीक है। तो ये है बेसिकली। इसी के साथ में कई सारे बच्चे मुझे बोल रहे थे, मैं आप लोगों से बात कर रहा था जब कि कल भी मैंने जब एप्लीकेशन के ऊपर भी वीडियो जब ली थी आप लोगों के लिए, लाइव वीडियो ली थी सबके लिए, तो उसमें भी कई सारे बच्चे बोल रहे थे सर वीडियो को जो है थोड़ा सा जल्दी लेकर आओ, ठीक है। वीडियो को मैं जल्दी लेकर आऊंगा, अगर टाइम पर आकर आप लोग वीडियो देखोगे तो ये वीडियो आप लोगों को एग्जैक्ट सात बजे आप लोगों को मिलना स्टार्ट होगी। अब तक जो है ये लगभग सात बीस तक मिल रही थी। अगर और आप लोगों का रेस्पॉन्स मुझे अच्छा लगेगा तो इसको और थोड़ा सा पहले किया जा सकता है, पर लेकिन ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड होता है, ठीक है। अगर टाइम से आकर आप लोग देखोगे वीडियो को, ठीक है, अगर जो कहीं नहीं आता है उसको भी आप लोग टाइम से लेकर आओ तो फिर टाइम से सारी चीजें स्टार्ट करेंगे, क्योंकि फिर नौ बजे से आप लोग की बहुत सारी क्लासेस स्टार्ट हो जाती हैं, एप्लीकेशन के ऊपर भी आप लोग की क्लास चलती हैं कई सारी, तो उसके चलते यहाँ पर फिर कई सारे बच्चे बोले थे, कुछ स्कूल में कॉलेज जाने वाले बच्चे हैं, कुछ ऑफिस जाने वाले हैं, तो मैं चाहता हूं कि टाइम से आके आप लोग लेक्चर को देखना स्टार्ट करो, ठीक है। तो फिर चीजों को हम लोग और अच्छे से लेकर स्टार्ट करेंगे, तो आप लोग ज्यादा से ज्यादा जो भी बोला करें उनको शेयर किया करो ताकि जल्दी से जल्दी चीजें आप लोगों को देखने को मिले, ठीक है। आगे चलते हैं। टारगेट मैंने बताया था आप लोगों को, पहले तो मैंने तीन हजार का दिया था, ढाई हजार का दिया, दो हजार का दे दिया, दो हजार का भी पूरा नहीं हो रहा है, तो फिर कैसे एक्सपेक्ट करते हो, ठीक है। आप लोग थोड़ा सा अपनी तरफ से भी एफर्ट डालो ताकि चीजें जो है फिर पैटर्न में हम लोग लेकर चलें। एग्जैक्ट सात बजे लेकर आऊंगा इसको, आप लोग टाइम से इसको देखो और चीजों को अच्छे से लेके चलेंगे, ठीक है। मुझे भी टाइम मिल जाएगा चीजों को, अगर थोड़ा ज्यादा भी लंबी वीडियो होती है तो कम से कम सारी चीजें एक्सप्लेन कर पाऊंगा सिस्टमेटिक वे में, पूरे न्यूज को तसल्ली में पढ़ेंगे सारे न्यूज़पेपर को, ठीक है। आइए तो फिर आगे बढ़ते हैं। इसी के साथ में उड़ीसा के द्वारा अगर आप लोगों को एग्जामिनेशन में रिफॉर्म के बारे में कुछ लिखने के लिए आ जाए तो ये पॉइंट्स आप लोग वहां पर लिख सकते हैं कि चीटिंग को रोकना भी एक बहुत ही बड़ा एक सरदर्द है यहां पर, तो वो भी होगा। और दूसरा, इसी को सही करने के लिए उड़ीसा ने एक नया स्टेप उठाया। आप लोगों को पता है हमारे देश के अंदर में जब लोकसभा राज्यसभा की प्रोसीडिंग चलती है तो वहां पर आप लोग उसको लाइव देख पाते हैं। अभी सुप्रीम कोर्ट ने भी वो चीजें स्टार्ट कर दी है कि आप लोग यहां पर जो केसेस की सुनवाई होगी उसको आप लोग लाइव देख पाओगे। इसी पैटर्न में उड़ीसा सरकार के द्वारा क्या काम किया जा रहा है, जैसे कि पोलिंग बूथ पर यहां पर बेसिकली पोलिंग होती है उसको लाइव किया जाता है, इसी तरीके से एग्जामिनेशन सेंटर भी यहां पर लाइव किए जाएंगे, जहां जहां पर एग्जाम यहां पर देखने को मिलेंगे। तो ये एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव आप लोग यहां पर बोल सकते हो सरकार के द्वारा कि सरकार यहां पर चीजों को इस तरीके से लेके चल रही है कि ताकि उसको एक तरीके से फेयर बनाया जा सके और यहां पर भी दिक्कत देखने को न मिले। तो एग्जाम के अंदर में अगर रिफॉर्म लेने के लिए बोले तो ये भी एक अच्छा इनिशिएटिव है, क्योंकि अक्सर सेंटर पे टीचर या फिर जो स्टाफ होते हैं वो हरकत करते हुए पाए जाते हैं। कई बार किसी रूम में तो यहाँ तक ऐसी भी हरकतें मैंने भी देखी है बेसिकली कि रूम में जो टीचर है ना वो यहाँ पर कई बार तो कॉपी पहले छीन लेते हैं बदतमीजी कर कर कि हाँ टाइम हो गया, टाइम हो गया, टाइम बीच में वेस्ट करते रहते हैं। और कई जगह ऐसा भी देखने को मिलता है कि पाँच सात दस मिनट ज़्यादा भी हो जाए तो कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलती है। तो इसकी वजह से जिसकी कॉपी जल्दी खिंच गई उसमें दिक्कत हो गई, जिसकी कॉपी लेट जा रही है उसको फायदा हो गया। तो यहाँ पर एक लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल पाता है। लाइव सारी चीजें रहेंगी, अब सबकी बदतमीजी जो है वो आप लोगों को साइड में देखने को मिलेगी। तो एक पॉजिटिव स्टेप आप लोग यहाँ पर बोल सकते हो। तो रिफॉर्म जो यहाँ पर एग्जामिनेशन जो एक तरीके से सिस्टम को लेकर, तो एक अच्छा इनिशिएटिव है यहाँ पर। तो दोनों के दोनों आर्टिकल जो है उसी से रिलेटेड है, एक ही टॉपिक से रिलेटेड, पर लेकिन अलग अलग राज्य से रिलेटेड है, तो इसको आप लोग इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, कोई कंफ्यूजन इसको लेकर यहां पर नहीं होना चाहिए, अगर होगा तो फिर उसको दूर करेंगे, ओके। अभी यहां पर आज ही के दिन जो है, यहां पर अभी आप लोगों को पता है हमारे देश के अंदर में कल इलेक्शन हुए तो, तो उसके लिए रुझान आना स्टार्ट हो गए, कंप्लीट हुए थे पांच राज्य के अंदर में इलेक्शन। तो मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मिजोरम। इस आर्टिकल से रिलेटेड मैं नेक्स्ट आर्टिकल पर जंप करूंगा, तो इसके साथ में आप लोग कनेक्ट कर पाएंगे। अभी यहां पर यह बोला जा रहा है कि अभी यहां पर क्या हो रहा है कि पोल ने प्रिडिक्शन करना स्टार्ट कर दी है कि किस तरीके से कौन कौन राज्य में कौन कौन जीत सकता है। आप लोगों के राज्य में इलेक्शन थे, आप लोग क्या इनमें से किसी राज्य में से आते हैं? अगर हाँ तो आप लोग क्या लगता है कि कौन यहां पर जीतने वाला है? इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या है यहां पर? इंपॉर्टेंट मुद्दा है यह कि हमारे देश के अंदर में जब हम लोग इलेक्शन के बारे में बात करते हैं तो इलेक्शन आप लोग को एक टाइम पर नॉर्मली देखने को नहीं मिलते हैं, अलग अलग टाइम पर आप लोगों को इलेक्शन देखने को मिलते हैं। तो इसकी वजह से बहुत सारी दिक्कतें देखने को मिलती हैं और इसके ऊपर कई सारी बात भी की जाती है। तो ये आर्टिकल उसी से रिलेटेड है, बहुत ही एक <clears throat> बेहतरीन लेवल का ये आर्टिकल दोस्तों रहने वाला है। इसमें आप लोगों को बहुत सारी बातें मैं आप लोगों को बताऊंगा, बेसिक से लेकर बेसिकली इस तरीके से हम लोग देखेंगे ताकि आप लोगों के माइंड में बिल्कुल भी कोई कंफ्यूजन इसको लेकर न रहे। और इसके साथ में मैं आप लोगों को स्टेटिक पोर्शन बताने वाला हूं। जी हाँ, बहुत ही अच्छे से हम लोग स्टेटिक पोर्शन देखेंगे जिसमें आप लोग बहुत सारी बातें समझ पाएंगे इलेक्शन को लेकर किस तरीके से हम लोग चलते हैं। तो उसमें हम लोग देखेंगे कि हमारे देश में क्या क्या रिकमेंडेशन अब तक दी गई है और आगे हम लोग इसको कैसे लेकर चल सकते हैं। पहले तो जिसको ये नहीं पता है कि साइमल्टेनियस इलेक्शन क्या होते हैं, मैं आप लोगों को साइमल्टेनियस इलेक्शन समझा देता हूं। साइमल्टेनियस इलेक्शन का मतलब होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के जो इलेक्शन है वो एक ही साथ में कंप्लीट करा दो। जैसे अभी मैंने आप लोगों को यहां पर दिखाया कि पांच राज्य में इलेक्शन हुए, तो इन पांच राज्य का अभी रिजल्ट आएगा। इन पांच राज्य में जब इलेक्शन हुए थे तो अगर रेगुलरली आप लोग वीडियो देख रहे हैं तो आप लोगों को ये बात याद होगी, मैंने स्कीम के बारे में बात की थी, रायतू बंधु स्कीम याद है, कालिया स्कीम आप लोगों को याद है। इन स्कीम्स के बारे में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के बारे में मैंने याद की थी, डिस्कस की थी, क्या आप लोगों को याद है? वो सारी की सारी स्कीम जो है वो उनके तहत जो पैसा डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है वो सारा का सारा इलेक्शन के टाइम पर रोक दिया जाता है ताकि लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो प्रोवाइड कराया जा सके। पर लेकिन अगर देश के अंदर में साइमल्टेनियस इलेक्शन होते हैं, यानी कि सेंटर और स्टेट के इलेक्शन यहां पर एक साथ देखने को मिलते हैं, तो फिर यहां पर सारी चीजें जो हैं वो एक सिस्टमेटिक पैटर्न में चलती हुई नजर आएंगी। क्या ये पॉसिबल है साइमल्टेनियस इलेक्शन कंडक्ट कराना? क्या आज से पहले कभी देश के अंदर में साइमल्टेनियस इलेक्शन हुए हैं? अगर आप लोगों से कोई पूछे तो आप लोग क्या इसका आंसर दोगे? जी हां, बिल्कुल पॉसिबल है साइमल्टेनियस इलेक्शन कराना, और अब से पहले भी साइमल्टेनियस इलेक्शन जो है वो देश के अंदर में हुए।
साइमल्टेनियस इलेक्शन देश के अंदर में हुए। जी हाँ, आप लोगों को यह पता होना चाहिए कि जब हमारा देश आजाद हुआ तब से लेकर हमारे देश के अंदर में काफी लंबे समय तक साइमल्टेनियस इलेक्शन यहां पर चलते रहे। काफी लंबे समय तक मतलब क्या है, अगर साइमल्टेनियस इलेक्शन के बारे में आप लोगों से बात करूं तो आप लोग ये याद रख सकते हैं कि आप लोग को यहां पर हमारे देश के अंदर में लगभग मोटे-मोटे तौर पर अगर मैं बोलूं तो यहां पर हमारे देश के अंदर में नाइनटीन सेवेंटीज के बाद में जो है साइमल्टेनियस इलेक्शन का पैटर्न टूटा, क्योंकि उसके बाद में हमारे देश के अंदर में सेंटर में अलग गवर्नमेंट आनी स्टार्ट हो गई और स्टेट में अलग गवर्नमेंट आनी स्टार्ट हो गई। तो रिसेंटली अभी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा क्या किया गया था, छह मेंबर का एक पैनल बनाया गया था और उस पैनल को यह काम दिया गया था कि ये देखो कि क्या हमारे देश में फिर से हम लोग साइमल्टेनियस इलेक्शन कंडक्ट करा सकते हैं, क्योंकि इसकी वजह से बहुत सारी दिक्कतें देखने को मिल सकती है। ठीक है, कि किस तरीके से हम लोग इलेक्शन करा रहे हैं अब तक। अब अगर मान लीजिए किसी ने यहाँ पर बीच में ही यहाँ पर असेंबली अगर नहीं एक तरीके से खत्म हो जाती है तो कैसे काम चलेगा। आप लोगों को याद होगा मैंने एक आर्टिकल डिस्कस किया था सितंबर के महीने में लगभग आई थिंक, तो वहां पर डिस्कस किया था कि अगर साइमल्टेनियस इलेक्शन आप लोगों को लेकर आने हैं तो दोस्तों प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ सिस्टम में पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि यूएसए के अंदर में आज की डेट में आप लोगों को यही देखने को मिलता है। यूएसए के अंदर में हर चार साल में आप लोगों को इलेक्शन देखने को मिलते हैं और वहां पर ये चीजें इसलिए पॉसिबल है कि अगर प्रेसिडेंट जो फॉर्म में वहां पर इलेक्शन होते हैं तो प्रेसिडेंट अगर हट जाए तो वाइस प्रेसिडेंट उसकी जगह ले लेता है। पर हमारे देश के अंदर में अगर यहां पर पावर में नहीं है कोई सरकार तो यहां पर क्या होता है, वो बेसिकली एक तरीके से इमीडिएटली फिर से यहां पर इलेक्शन की बात की जाती है और उसको जो है बेसिकली भंग कर दिया जाता है। तो अगर साइमल्टेनियस इलेक्शन करना है तो एक तरीके से ये आसान नहीं है, बहुत ही टेढ़ी खीर है। टेढ़ी खीर क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि इसके लिए आप लोगों को बहुत सारी जगह चेंज करना पड़ेगा। आज की डेट में कौन कौन इलेक्शन कंडक्ट कराता है, कहां कहां पर क्या क्या चीजें देखने को मिलती है, तो संविधान के कुछ प्रोविजन है जो कि डायरेक्ट आप लोगों से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और इनके ऊपर स्टार लगा लेना क्योंकि क्वेश्चन बने तो मैं नहीं चाहता कि आप लोगों के मन में कोई कंफ्यूजन रहे। दोस्तों ये मैं यहां पर बात करूंगा बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन में क्या-क्या रिक्वायरमेंट अमेंडमेंट करने पड़ेंगे, यानी कि संविधान में दोस्तों क्या-क्या संशोधन करने पड़ेंगे अगर आप लोगों को साइमल्टेनियस इलेक्शन चाहिए। पहले तो आप लोग खुद बताइए, अगर आप लोगों को लगता है कि देश के अंदर में साइमल्टेनियस इलेक्शन होने चाहिए, येस या फिर नो, आप लोग बता सकते हैं। यहां पर साइमल्टेनियस इलेक्शन करने के लिए ये प्रोविजन आप लोग याद रखना। अक्सर मैं आप लोगों को बोलता हूं कि जब भी आप लोग पॉलिटी को उठाया करो तो सारे आर्टिकल रटने की जरूरत नहीं है, जो आर्टिकल न्यूज में रहते हैं बस वो आर्टिकल फोकस कर लेना, आप लोगों की नैया जो है वो पार हो जाएगी। अब ऐसे ही कई सारे आर्टिकल मैं आप लोगों को यहां पर बताने वाला हूं। अगर आप लोगों को साइमल्टेनियस इलेक्शन करवाने हैं तो आप लोगों को पता है हमारे देश के अंदर में जो प्रॉपर लोकसभा चलती है उसका एक ड्यूरेशन रहता है और उसके बाद में उसको डिसॉल्व किया जाता है, या फिर यहां पर अगर उसको पहले भी डिसॉल्व किया जा सकता है अगर मेजोरिटी में नहीं है तो इसके लिए आर्टिकल 83 और आर्टिकल 85 इसके अंदर में आप लोगों को चेंज करना पड़ेगा। यानी कि लोकसभा के पैटर्न में जिस तरीके से आज की डेट में हम लोग टाइम टू टाइम आज की डेट में कभी हमारी लोकसभा जो है आप लोगों को पता है कि बढ़ भी जाता है उसका ड्यूरेशन इमरजेंसी के टाइम पर, और कभी यहां पर जल्दी भी हमारी लोकसभा डिसॉल्व हो जाती है, ठीक है। तो यहां पर वो चेंज करने के लिए आप लोगों को आर्टिकल 83 और आर्टिकल 85 में चेंज करना पड़ेगा। सेम पैटर्न आप लोगों को पता है हमारे देश में स्टेट के अंदर में फॉलो किया जाता है, तो यहां पर उसी पैटर्न में आप लोगों को यहां पर स्टेट असेंबली में अगर आप लोग चाहते हैं वही ड्यूरेशन और डिसोल्यूशन के बारे में बात की जाती है, आर्टिकल 172 और आर्टिकल 174 में आप लोगों को यहां पर चेंज करना पड़ेगा इसकी ड्यूरेशन को लेकर और डिसोल्यूशन को लेकर। तो यहां पर मुद्दा क्या आता है साफ साफ निकलकर, मुद्दा यह आता है कि अगर आप लोगों को चेंज करना है इन सब चीजों में तो बहुत ही ग्राउंड लेवल पर भी आप लोगों को चेंज करना पड़ेगा, यह समझाने की कोशिश यहां पर की जा रही है। तो ये स्टार लगाने वाली बात है, ऐसा आप लोग यहां पर बोल सकते हो कि स्टेट असेंबली के अंदर भी यानी कि विधानसभा के अंदर भी और लोकसभा के अंदर भी आप लोगों को यहां पर उनका ड्यूरेशन क्या होना चाहिए और उनका डिसोल्यूशन का क्या किस तरीके से टाइम होना चाहिए, वो चेंज करने के लिए ये चार आर्टिकल में चेंज करना पड़ेगा। यहां तक ही बात नहीं चलेगी, आप लोगों को पता होगा हमारे देश के अंदर में गवर्नर और प्रेसिडेंट, सेंटर के लेवल पर प्रेसिडेंट और स्टेट के लेवल पर गवर्नर, उनकी पावर है कि कैसे वो डिसॉल्व कर सकते हैं यहां पर लोकसभा को और इसी के साथ में विधानसभा को। अगर पांच साल पूरे हो रहे हैं उसके बाद में या फिर जो भी सर्कमस्टेंसेस बनते हैं तो इस आर्टिकल में लिखा हुआ है। तो यहां पर एक आर्टिकल 85 और आर्टिकल 174 में भी आप लोगों को चेंज करना पड़ेगा, मतलब कि किस तरीके से प्रेसिडेंट की पावर है और किस तरीके से गवर्नर की पावर है, अब उसके अंदर में भी आप लोगों को चेंज करना पड़ेगा। तो यहां से आप लोग समझ सकते हैं। इसी के साथ में आप लोगों को यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी और डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप लोगों से बन सकता है, हमारे देश के अंदर में दोस्तों आप लोगों को पता है इमरजेंसी लगी थी 1975 से लेकर 77 तक का, तो वो एक अकेली ऐसी लोकसभा है जिसका ड्यूरेशन जो है वो एक्सटेंड कर दिया गया था और वो लोकसभा पांच साल की होने के बजाय वो लोकसभा छह साल की हो गई थी। तो छह साल की लोकसभा हो गई तो एक्सटेंशन हो गया एक साल का। अब ये आर्टिकल 83 के तहत में यहां पर किया गया था, तो इसके अंदर भी आप लोगों को जो इमरजेंसी का जो प्रोविजन है आर्टिकल 352 के तहत में नेशनल इमरजेंसी के बारे में जब हम लोग बात करते हैं तो इसके चलते भी यहां पर इन आर्टिकल के अंदर भी चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि अगर साइमल्टेनियस इलेक्शन होंगे तो फिर ये ये प्रोविजन भी चेंज करने पड़ेंगे। रीजन क्या है इन प्रोविजन को चेंज करने का? इन प्रोविजन को चेंज करने का रीजन यहां पर यह है दोस्तों, अगर इन प्रोविजन को आप लोग चेंज नहीं करते हो तो फिर यहां पर अगर फिर से इमरजेंसी लगती है तो फिर सेंटर के इलेक्शन एक साल बाद में होंगे, स्टेट के इलेक्शन पहले हो जाएंगे और फिर जो चेन चली हुई आ रही है वो ब्रेक हो जाएगी। तो यहां पर इसीलिए इनके अंदर भी चेंज करना पड़ेगा कि इमरजेंसी आप लोग नहीं लगा सकते हैं, अगर लगा सकते हैं तो कैसे लगा सकते हैं, उसी ड्यूरेशन के अंदर में लगा सकते हैं, उसके लिए लोकसभा का एक्सटेंशन जो है वो नहीं हो सकता है। तो ऐसे कुछ प्रोविजन आप लोगों को यहां पर लेकर आने पड़ेंगे। तो आर्टिकल 83 के अंदर भी चेंज करना पड़ेगा, ये आप लोग यहां पर देख सकते हैं। आर्टिकल 172 के अंदर में सिमिलर प्रोविजन स्टेट असेंबली के लिए है। यहां पर अगर स्टेट असेंबली के अंदर में यहां पर अगर आप लोगों को पता है, यहां पर एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि प्रेसिडेंट रूल अगर यहां पर लगाया जाता है तो कैसे उसको लेकर चलना है, पहले उसको हटा देना है या आगे लेकर चलना है, तो आर्टिकल 172 भी आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा, ठीक है।
एक बात आप लोग ध्यान रखना, ये चीज हालांकि सब जगह फिट नहीं होती है, पर 99% केसेस में आप लोगों को फिट देखने को मिलती है। अगर कोई आर्टिकल स्टेट के बारे में है और सेंटर के बारे में है तो उसमें डिफरेंस अगर आप लोगों को समझना है नॉर्मली, तो आप लोगों को एक चीज यहां पर देखने को मिलेगी। वो चीज क्या है बताइए जरा। यहां पर 89 आप लोग उसमें ऐड कर देना तो वो जो है आप लोगों का वो स्टेट के बजाय में वो सेंटर का बेसिकली सेंटर से स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगा वो आर्टिकल, ठीक है। तो ये एक वर्ड है जैसे आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं। जब मैंने पॉलिटी डिस्कस की थी उस टाइम पर भी मैंने आप लोगों को बताया था। और जब अमेंडमेंट किया जाता है तो कैपिटल वर्ड आप लोगों को वहां पर देखने को मिलते हैं। स्मॉल वाले लिखे हुए हैं आर्टिकल के सामने तो वो अमेंडमेंट नहीं है, वो ओरिजिनली वहां पर है। तो ये बात आप लोग यहां पर याद रखिएगा, ठीक है। यहां तक कोई कंफ्यूजन है तो बताइए। अब आगे जो प्रोविजन है वो भी काफी इंपॉर्टेंट है यहां पर। ये एक बात नहीं है, ये कई सारी बातें मैं आप लोगों को बता रहा हूं और फिर इसके प्रोज एंड कॉन्स भी मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा और सारी बातें हम लोग समझेंगे। अगर चाहते हैं हम लोग एक साथ में इलेक्शन हो तो हमारे देश के अंदर में आप लोगों को पता है एंटी डिफेक्शन लॉ है, दल बदल कानून जिसको कहते हैं, आया राम और गया राम वाली बातें हम लोग करते हैं। तो टेंथ शेड्यूल के अंदर में फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करके 1985 में हमारे देश के अंदर में ये एंटी डिफेक्शन लॉ लेकर आया गया। और आज की डेट में आप लोगों को पता है कई सारे केस आए जिसमें एस आर बोम्मई केस है 1994 का हाई कोर्ट के जजमेंट के बाद में, इसी के बाद में रामेश्वर प्रसाद केस है 2006 का यहां पर इसी के साथ में कि ये बात करते हैं डिजोल्यूशन के बारे में विधानसभा के और इसी के साथ में इंपोज ऑफ प्रेसिडेंट रूल के बारे में। तो आर्टिकल 356 ये भी यहां पर आप लोगों को देखने को मिलता है जिसमें जुडिशियल रिव्यू के बारे में यहां पर बात की जाती है। तो यहां भी आप लोगों को देखने को मिलेगा कि किस तरीके से चीजों को लेकर यहां पर चला जाता है। अगर यहां पर कल को चलकर एक पॉलिटिकल पार्टी में से छोड़कर इंसान जो है उसको पैसे कहीं और मिल रहे हैं, बंदर की तरह वहां छलांग मारकर चला गया, तो उसको कैसे आप लोग देखोगे, ये भी एक देखने वाली बात होगी। तो इसको भी कंट्रोल करके ढंग से चला जाएगा तभी जाकर सिचुएशन संभलेगी, वरना पता चला कि टूट टूट कर एक पॉलिटिकल पार्टी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी में बढ़ रही है, तो वो आप लोगों को यहां पर देखने को मिल सकती है। इसी के साथ में यहां पर अगर बात करें, कई जगह असेंबली में आप लोगों को देखने को मिला था पास्ट में इसका गलत इस्तेमाल किया गया था, तो इसलिए जुडिशियल रिव्यू वाला जो कॉन्सेप्ट है वो चेक करेगा कि आप लोगों ने एंटी डिफेक्शन कानून का इस्तेमाल करके और फिर यहां पर किसी की असेंबली को डिसॉल्व कर दिया। तो पास्ट में कई सारी असेंबली प्रेसिडेंट रूल लगाकर इस तरीके से यहां पर अपने कंट्रोल में करने की कोशिश की गई थी, जिसमें नागालैंड भी था, जिसमें उत्तराखंड भी था, जिसमें अरुणाचल प्रदेश भी था। तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जुडिशियल रिव्यू का एक कॉन्सेप्ट इस्तेमाल किया गया। जुडिशियल रिव्यू का मतलब क्या है, जैसे नहीं आप लोग एग्जाम में कॉपी आप लोग लिख के आते हो तो आप लोग कहते हैं कि हमारी कॉपी रिव्यू की जा रही है या हमारी कॉपी को चेक किया जा रहा है। तो रिव्यू करने का काम है कि चेक करना कि क्या सही किया है या गलत किया है, क्या कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से आप लोगों ने यहां पर जो प्रेसिडेंट रूल लगाया है क्या वो कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि संविधान के हिसाब से है। अगर संविधान के हिसाब से है तो बहुत बढ़िया भाई साहब, चलते रहो आगे आगे, पर संविधान के हिसाब से नहीं है तो आप लोगों की द्वारा की गई हरकतों को डस्टबिन में डालेंगे हम लोग उठाकर, ये बोलता है कोर्ट यहां पर इनको बेसिकली, और किया भी है टाइम पर। नागालैंड, उत्तराखंड और अरुणाचल प्रदेश के अंदर में जो प्रेसिडेंट रूल लगाए गए थे यहां पर वो कॉन्स्टिट्यूशनली अनवैलिड करार देते हुए इनको फिर से असेंबली को यहां पर रीस्टेब्लिश कर दिया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। तो सुप्रीम कोर्ट का जुडिशियल रिव्यू बहुत ही काम आता है यहां पर, ये बात आप लोग ध्यान रखना, ठीक है।
इनमें से कितनी बातें आप लोगों को यहाँ पर पता थी, कुछ नया जानने को मिल रहा है ना। आप लोग देखो कई सारे बच्चे ना, जैसे कमेंट बॉक्स में मैं कई बार नजर जाती रहती है मेरी, तो मैं देखता हूँ कई सारे बच्चे क्या करते हैं, बहुत ही अच्छे से, मान लीजिए मैं कुछ पढ़ा रहा हूं, ठीक है, तो उसके बैक एंड के प्रोविजन लिखने स्टार्ट कर देते हैं, उसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो लिखना स्टार्ट कर देते हैं। तो इसको कहते हैं एक प्रोडक्टिव ऑडियंस, इसको कहते हैं एक सीरियस स्टूडेंट, ठीक है। पर लेकिन कुछ ऐसे होंगे जो कि फालतू की बात करेंगे और कुछ ऐसे होंगे जो अपना क्वेश्चन पोस्ट करेंगे, उसका आंसर देंगे। तो ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों कि आप लोग अपना माहौल कैसा बनाना चाहते हैं। इस यहाँ पर एक डेढ़ घंटे की जो ये वीडियो होती है, एक ऐसा इंसान होता होगा जो इसको निचोड़ के लेके जाता होगा यहाँ से कि भाई साहब इतना कुछ सीख के जाएगा मॉर्निंग में एक डेढ़ घंटे में कि पूरे दिन भी बैठकर अगर सीखूं तो इतना कुछ ना सीख पाऊं। और एक ऐसा है कि आया बस मजे लिया और घूम घाम के चला गया और अपने दिल को तसल्ली दे ली कि मैंने भी यहाँ पर बेसिकली आज कुछ पढ़ा है। तो वो तसल्ली देने वाला इंसान जो है वो कभी भी आप लोगों को एक सही पोजीशन पर देखने को नहीं मिलेगा और वो जिंदगी में हर जगह इसी तरीके से फ्रस्ट्रेट होता हुआ आप लोगों को नजर आएगा। तो इसलिए कोशिश करो कि कमेंट बॉक्स भी आप लोग प्रोडक्टिवली यूटिलाइज कर सकते हैं, एक दूसरे से आप लोग क्वेश्चन पूछ सकते हैं, एक दूसरे से जो टॉपिक यहाँ पर पढ़ा रहे हैं एक दूसरे का डाउट भी आप लोग क्लियर कर सकते हैं। और यहाँ पर जो आप लोगों को पता है, अगर सीरियस तरीके से आप लोग चीजों को देखोगे तो कहीं ना कहीं आप लोगों का जिस चीज को, बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं आप लोगों को मैं पहले बता चुका होता हूँ, ठीक है, तो उनमें रिविजन भी आप लोगों को होता हुआ नजर आएगा। ये स्टार्टिंग में जो आर्टिकल बताया मुझे नहीं लगता कि इनमें से मैक्सिमम में आप लोग कोई पता होंगे, ठीक है। तो ये सारे के सारे नए आर्टिकल हैं, ठीक है, कि किस किस तरीके से असेंबली के ड्यूरेशन के बारे में बात की जाती है। नॉर्मली एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन डायरेक्टली नहीं पूछे जाते, जब यहां पर अगर नॉर्मल पूछ लेंगे वो तभी बनेंगे अगर वो करंट अफेयर में आ गए हैं तो। करंट अफेयर में आ गए तो क्वेश्चन बनेगा, वरना ये आर्टिकल कहां पड़े होंगे किसी को पता भी नहीं होगा और कोई याद भी नहीं रखेगा। तो ये चीजें आप लोग यहां पर समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर याद रखना, इसके बारे में मैं आप लोगों से बातें बता रहा हूं तो डाउट मत रखना इसको लेकर, थोड़ा सा भी आप लोगों के मन में डाउट हो तो आप लोग पूछ लेना, ठीक है। तो असेंबली को यहां पर डिसोल्व कर दिया गया था, ये आप लोग यहां पर याद रखना। दूसरा इंपॉर्टेंट मुद्दा एक यहां पर यह भी है जिसके ऊपर आप लोग स्टार लगा सकते हैं कि अगर ऐसा कोई अमेंडमेंट करना है तो टू बाई थर्ड की मेजोरिटी की भी रिक्वायरमेंट होगी और साथ साथ में एटलीस्ट हाफ स्टेट असेंबली को भी आप लोगों से पास कराना पड़ेगा, यानी कि आर्टिकल 368 भी यहां पर आप लोगों को यूज करना पड़ेगा, ये बात आप लोग बोल सकते हो। अब यहां से मैंने क्या क्या बता दिए, ये सारे के सारे प्रोविजन दोस्तों जो मैंने आप लोगों को बताया ना, ये सारे के सारे प्रोविजन वो हैं जिनके अंदर में आज की डेट में इलेक्शन से रिलेटेड चीजें देखने को मिलती हैं, या किस तरीके से डिसोल्व करना है, या फिर क्या-क्या चीजें आप लोगों को पार्लियामेंट और स्टेट असेंबली में देखने को मिलती है, या संविधान में संशोधन करके क्या-क्या आप लोगों को लेकर आना है, इन सब एरिया में अमेंडमेंट करना पड़ेगा अगर आप लोग चाहते हो चीजों को सही से लेकर चलना। तो ये बातें यहां पर बताई गई है। तो ये आसान काम नहीं है। अगर कोई आप लोगों को बोल दे बस साइमल्टेनियस इलेक्शन करवा दो भाई साहब एक ही टाइम में, तो इसको इतने सारे लेवल पर काम करना पड़ेगा। छह मेंबर का जो पैनल बनाया गया उसने बेसिकली यहां पर स्पेसिफिक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट और लीगल चेंजेस के बारे में यहां पर बात की कि कैसे कैसे हम लोग चेंज कर सकते हैं।
फर्स्ट फोर लोकसभा हमारे देश के अंदर में जो थी, पहली लोकसभा उन्नीस सौ बावन में हमारे देश के अंदर आई थी और तब से लेके फर्स्ट फोर लोकसभा जो थी वहां पर साइमल्टेनियस ही इलेक्शन हो रहे थे, यानी कि सेंटर और स्टेट के साथ साथ में इलेक्शन चल रहे थे। पर लेकिन आगे चलकर नाइनटीन सेवेंटीज के अंदर में आप लोगों को यहां पर ये चेंज जो है वो बेसिकली ब्रेक होती नजर आई और यहां पर अलग अलग स्टेट के इलेक्शन होने लगे, क्योंकि लोकल एरिया में भी कई सारी पॉलिटिकल पार्टी यहां पर निकल कर आने लगी। हमारे देश के अंदर में जो आज की डेट में पावर में है वो है बीजेपी गवर्नमेंट। तो बीजेपी की जो बेसिकली पॉलिटिकल पार्टी है उसने 2014 में बोला कि साइमल्टेनियस इलेक्शन करवाएंगे। फिर नीति आयोग ने यहां पर प्रपोज किया 2017 में, 2014 में बीजेपी की पॉलिटिकल पार्टी ने बोला, 2014 में सॉरी 2017 में चलकर यहां पर हमारे देश के अंदर में नीति आयोग ने भी बोला कि ऐसा कुछ होना चाहिए। और फिर इसी के आगे हमारे देश के जो प्रेसिडेंट है रामनाथ कोविंद जी, उन्होंने 2018 में यहां पर अपना जो प्रेसिडेंट का स्पीच था उसमें उन्होंने साइमल्टेनियस इलेक्शन के बारे में यहां पर बात कर दी। तो साइमल्टेनियस इलेक्शन जो है वो हमारे देश में टाइम टू टाइम बातें की जा रही है। और फिर प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा 2019 में यहां पर बोला कि आगे चलकर के यहां साइमल्टेनियस इलेक्शन को हम लोग लेकर चलेंगे। तो मैं आप लोगों को यहां पर बताऊंगा क्या इसके लिए फेवर है साइमल्टेनियस इलेक्शन को, क्यों बार बार लोग बोलते हो कि देश के अंदर में साइमल्टेनियस इलेक्शन होना चाहिए। और आप लोगों को अगर कल को लिखने के लिए आ जाए कि साइमल्टेनियस इलेक्शन जो है उसके प्रोज एंड कॉन्स के बारे में लिखने के लिए आ जाए, इंपॉर्टेंस क्या है यहाँ पर, किस तरीके से हम लोग उसके सामने क्या क्या कॉन्स्टिट्यूशनल हर्डल है, तो एक आंसर राइटिंग का एक क्वेश्चन भी आप लोगों के लिए यहाँ पर पोस्ट किया जाएगा बड़ा ही प्यारा सा, जिससे कि आप लोगों के मन में इसको लेकर फिर कंफ्यूजन नहीं रहेगा। तो उसको भी आप लोग जरूर अटेम्प्ट करिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन होगा। और इतना बड़ा इशू बन चुका है फिलहाल के टाइम पर, और लोकसभा के इलेक्शन भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे आने वाले टाइम पे। तो आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि मेंस में भी अगर कल को क्वेश्चन आगे चलकर ही आ जाए तो कोई आश्चर्य करने वाली बात नहीं होगी यहां पर, ठीक है। अब मैं बातें जो बताऊंगा आप लोगों को ध्यान से सुनते हुए चलिएगा। सबसे पहले तो लोग ये बोलते हैं कि अगर साइमल्टेनियस इलेक्शन करने हैं तो उसके फेवर में लोग क्या बात करते हैं। फेवर में बात करने वाले लोग सबसे पहले तो ये बोलते हैं कि भाई साहब इसकी वजह से कॉस्ट कटिंग हो जाएगी। कॉस्ट कटिंग कैसे हो जाएगी? आप लोग अगर मान लीजिए आज की जगह एक राज्य के अंदर इलेक्शन करवा रहे हो और वहीं पर सेंटर के भी इलेक्शन है, तो वहीं पर ही साइमल्टेनियसली दोनों की एक ही जगह चीजें हो जाएंगी। तो यहां पर जो स्टाफ लगाया जाता है, एक तो मशीन बस आप लोगों को यहां पर अलग अलग रखनी पड़ेगी। जो स्टाफ लगाया जा रहा है यहां पर इलेक्शन करवाने वाला, जो सिक्योरिटी फोर्स लगाई जा रही है, जो वहां पर अरेंजमेंट की जा रही है, वो सारी की सारी आप लोग यहां पर जो है आसानी से उसको लेकर चल सकते हो, ठीक है। तो सबसे बड़ी बात तो यहां पर यह बोली जाती है कि यहां पर कॉस्ट कटिंग हो जाएगी, ठीक है। तो कॉस्ट कटिंग के बारे में यहां पर बात की जाती है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है यहां पर, हमारे देश के अंदर में बहुत सारी सोशल सिक्योरिटी स्कीम चल रही होती है, वो स्कीम जो रहती है तुरंत यहां पर बंद कर दी जाती है। जैसे इलेक्शन के बारे में हम लोग बात करते हैं, क्योंकि उससे जो है यहां पर किसी पॉलिटिकल पार्टी के फेवर में जनता न जाए, ये चीजों को ध्यान में रखते हुए यहां पर उसको बंद कर दिया जाता है। तो बहुत सारे लोगों की जो लाइफ पर नेगेटिव इंपैक्ट इसका पड़ता है, तो इसकी वजह से आप लोगों को चीजें देखने को मिलती है, ठीक है।
तो ये आप लोग यहां पर समझ सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ में यहां पर आप लोग बोल सकते हो, अगर आज की डेट में सोच के चलना यहां पर, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट लगा मुझे। अगर कहीं पर सेंटर के इलेक्शन हो रहे हैं और फिर आगे चलकर स्टेट के इलेक्शन हो रहे हैं, तो पॉलिटिकल पार्टी जो है वो दबाकर पैसा खर्च करेगी सेंटर के इलेक्शन में भी और स्टेट के इलेक्शन में भी। अब आप लोगों को पता चल गया सेंटर और स्टेट के इलेक्शन जो है वो एक साथ में होंगे। अब जो भी उनको प्रचार करना होगा, जो भी उनको पैसा बांटना होगा, जो भी हरकतें करनी होगी, अब वो एक ही बार में करेंगे। यहां पर उनके पास में ये मौका नहीं रहेगा कि दूसरी बार में भी आप लोग कर लो और वहां पर भी कर लो, यहां पर भी कर लो। तो यहां से कहीं ना कहीं जो पैसा पॉलिटिकल पार्टी खर्च कर रही है उसमें भी कोई ना कोई कंट्रोल आता हुआ नजर आएगा एज कंपेयर टू जो अलग अलग कराते हैं, उसके लिए सारी अरेंजमेंट है। इसको समझाने के लिए एक छोटा सा उदाहरण देता हूं, हो सकता है कि आप लोग उसके साथ में कनेक्ट कर पाएंगे। अगर घर में मान लीजिए दो बच्चे हैं, ठीक है, एक लड़का है और एक लड़की है, ठीक है, तो यहां पर घर वालों का जो ब्योंत अच्छा नहीं है, पर लेकिन यहां पर जो लड़का और लड़की है उनकी दोनों की शादी करनी है। तो लड़का लड़की जो है बड़ी है, लड़का जो है छोटा है, दोनों की शादी कर दी, शादी के लायक हो रखे थे दोनों की, तेईस चौबीस साल की उम्र हो रखी थी अगर समाज के हिसाब से माने, ठीक है, जैसे समाज के बारे में बात करते हैं तो इसमें समाज जो है चिल्लाने लगता है। तो यहां पर घर वालों ने सोचा कि यार ज्यादा पैसा है नहीं है, तो क्या करते हैं दोनों को एक ही साथ में निपटा देते हैं। खाना रहेगा, अब जिसको खाना होगा खा लेगा। अब ये तो है नहीं कि वो एक बार की जगह दो दो बार खाएगा कि मैं तो दो शादी के बट, बटका रखूं यहाँ पर, या फिर एक के बदले तो खा लेता हूं, दूसरे के बदले झोले में भर के ले जाता हूं, ऐसे तो होने से रहा यहाँ पर। तो उसी खर्चे में दो शादी निपट जाएंगी यहाँ पर एक ही खर्चे में। तो ये होता है साइमल्टेनियस इलेक्शन। तो यहां पर एक खर्चे में दो बेसिकली इलेक्शन हम लोग निपटा देंगे। तो ये चीजें आप लोग यहां पर बोल सकते हो। तो बहुत ही बेसिक सी चीज आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं इसके बारे में। तो यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप लोगों से एग्जाम में जब पूछे जाते हैं तो ये प्रोज एंड कॉन्स आप लोगों को लिखने के लिए आते हैं, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरा क्या रहता है यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट है, नेशनल सिक्योरिटी को लेकर, लॉ एंड ऑर्डर को लेकर, तो ये भी एक इंपैक्ट रहता है। आप लोगों को पता होगा जिस स्टेट के अंदर में इलेक्शन होते हैं आसपास के स्टेट की बाउंड्री को सील कर दिया जाता है। अगर सारे स्टेट के अंदर में इलेक्शन रहेंगे तो यहां पर बस इंटरनेशनल बाउंड्री को सील किया जाएगा, यहां पर आसपास वाले किसी भी एरिया को सील नहीं किया जाएगा। तो सिक्योरिटी फोर्सेज का भी इफेक्टिवली यूटिलाइजेशन होता हुआ आप लोगों को यहां पर नजर आएगा। तो इससे आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। तो इसमें क्या फायदा होगा, इसमें सीधा सीधा यह फायदा होगा कि हम लोग इफेक्टिवली यूटिलाइजेशन कर पाएंगे अपने रिसोर्सेज का, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये भी एक काफी इंपॉर्टेंट आप लोग यहां पर पॉइंट यहां पर बोल सकते हो, ठीक है। कई बार आप लोगों को यहां पर ये चीजें जो मैं आप लोगों को बता रहा हूं ना, ये ये चीजें आप लोगों को बेसिकली मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, कई बार हम लोग को ये लगता है ये चीजें हमारे याद रह जाएंगी, पर लेकिन हम लोग इनको भूल जाते हैं। पर हाँ, अगर आप लोग चीजों को चाहोगे, इनको थोड़ा सा रिकॉल करते रहोगे तो फिर आप लोग ये चीजें याद भी रख सकते हो। तो इसलिए मैं आप लोग कहता हूं कि चीजों कोशिश क्या करो कि आप लोग उनको रिकॉल करते रहा करो, ठीक है। और जो वन नेशन वन इलेक्शन का जो कॉन्सेप्ट है उसमें हम लोग उसको अच्छे से लेकर चल पाएंगे। हमारी सरकार कई बार बोलती है और पहले भी ये चला करता था, तो कहीं ना कहीं एक तरीके से पांच साल में एक बार यहां पर ये चीज देखने को मिलेगी, तो हम भी अपने काम पर फोकस कर पाएंगे। वरना आप लोग सोचो कोई बच्चा स्कूल में जा रहा है, हॉस्पिटल में जा रहा है, या बहुत सारी इश्यूज देखने को मिलते हैं, वहां पर रैली हो रही है, तो बहुत सारी पब्लिक को लेकर जो दिक्कतें देखने को मिलती है, पब्लिक को जो इनकन्वीनियंस देखने को मिलता है, वो इनकन्वीनियंस भी जो है यहाँ पर खत्म होता हुआ यहाँ पर नजर आएगा, ऐसा आप लोग यहाँ पर बोल सकते हो। तो ये साइमल्टेनियस इलेक्शन के मैंने आप लोगों को प्रोज बता दिए। अब साइमल्टेनियस इलेक्शन के कौन से बताएंगे, यानी कि क्या क्या दिक्कतें यहाँ पर, मतलब साइमल्टेनियस इलेक्शन अगर होते हैं तो क्या क्या यहां पर दिक्कतें देखने को आप लोगों को मिल सकती है, यानी कि ऐसा नहीं कि सारी चीजें फायदे में ही रहती हैं। साइमल्टेनियस इलेक्शन के नुकसान क्या देखने को मिलते हैं? सबसे पहले तो नुकसान यहां पर ये देखने को मिलते हैं कि एक तरीके से जो यहां पर साइमल्टेनियस इलेक्शन जब यहां पर होंगे तो सेंटर और स्टेट के इलेक्शन आप लोगों को एक साथ देखने को मिलेंगे। तो कौन क्या हो सकता है, यानी कि नेगेटिव इंपैक्ट क्या हो सकता है कि यहां पर मुद्दा जो है वो सबसे पहले यहां पर बेसिकली सेंटर वाला मुद्दा ज्यादा हावी हो जाएगा स्टेट वाले के ऊपर में। हो सकता है स्टेट के जो मुद्दे होते हैं उनको इग्नोर कर दिया जाए। ये चीजें आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी, यानी कि सारा का सारा प्रचार जो है वो सेंटर के इलेक्शन पर यहां पर खेला जा सकता है। पहला तो पॉइंट आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। पॉइंट नंबर टू जो कि काफी इंपॉर्टेंट आप लोग यहां पर बोल सकते हैं, उसमें क्या आप लोगों को देखने को मिलेगा, उसमें आप लोगों को यहां पर यह देखने को मिलेगा कि आज की डेट में हम लोग क्या करते हैं, आज की डेट में हम लोग बेसिकली एक पर्टिकुलर इंसान को चुनकर अपने सर पर बैठा लेते हैं, ठीक है, अपने सर पर बैठा लेते हैं और वो दादागिरी दिखाता है भाई साहब कि हाँ आप पांच साल तक ना तो हमारी बातें सुनता है ना हमारे पास में आता है। कम से कम स्टेट के अंदर में जैसे इलेक्शन होते रहते हैं तो उनको चेक मिलता रहता है कि तुम्हारे तुम्हारे बेसिकली जो है बेसिकली तुम्हारे नीचे से वो चेयर जो है वो खिसकती जा रही है, ठीक है। तो जब जब उनको दिखेगा अगर वो हार जा रहे हैं तो उनके लिए चेक एंड बैलेंस बना रहता है कि हाँ भाई साहब ऐसा भी हरकत देखने को मिल सकती है, ठीक है। जनता के पास में पावर आ जाती है फिर से जज करने की, उनके पास में भी एक तरीके से फीलिंग आती है कि हाँ हमारे हाथ में पावर है कम से कम कि इंसानों को बीच बीच में भी उनको उनकी औकात दिखा दी जाए ताकि उनको पता रहे कि तुम जनता के नौकर हो, तुम यहां पर हमारे जो है रहनुमा बन के बैठे हुए हो, तुम हमारे सर पर जो नाच रहे हो तो इनडायरेक्ट वे में बोला है तो तुम जनता के नौकर हो और जनता के नौकर की तरीके से ही तुमको काम करना है। ये चीजें आप लोग यहां पर बोल सकते हो। तो इस तरीके से भी आप लोग यहां पर अंडरस्टैंड कर सकते हो। वोटर का एक तरीके से आप लोग सीधा सीधा बोलो तो वोटर का एक इंथुजियाज्म आप लोगों को बढ़ता हुआ नजर आता है और एक अकाउंटेबिलिटी पॉलिटिशियन की यहां पर आप लोगों को होती नजर आती है। ये आप लोग यहां पर बातें बोल सकते हो, ठीक है। इसी के साथ में जो सबसे इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी कि हमारी फेडरलिज्म की जो स्पिरिट है वो यहां पर मेंटेन रह पाती है, क्योंकि जब यहां पर स्टेट के और यहां पर अलग अलग इलेक्शन होंगे यहां पर, तो आप लोगों को यहां पर ये देखने को मिलेगा कि स्टेट के मुद्दे जो हैं वो अलग रखे जाते हैं, सेंटर के मुद्दे जो हैं वो अलग रखे जाते हैं। तो जो लोकल पॉलिटिकल पार्टी है उनका भी एक तरीके से यहां पर कोई ना कोई उनके ऊपर फोकस दे पाएगा, वरना लोकल पॉलिटिकल पार्टी पर कोई फोकस नहीं रहेगा, वरना सारी की सारी जो फोकस है वो नेशनल पॉलिटिकल पार्टी पर यहां पर चला जाएगा। तो फेडरलिज्म की जो स्पिरिट है वो मेंटेन रहती है, और वरना ऐसा होगा तो वो भी यहां पर इंपैक्टेड पड़ती हुई नजर आएगी, ये भी आप लोग यहां पर बोल सकते हो। और यहां पर इसी के साथ में जो मैकेनिज्म है वो क्या करेगी, अलग अलग जगह पर जैसे वहां पर बोला कॉस्ट सेविंग होगी तो यहां पर कॉस्ट आप लोगों को ज्यादा देखने को मिलेगी। यहां पर ये एक नेगेटिव चीज आप लोग यहां पर ये बोल सकते हो कि कॉस्ट जो है वो आप लोगों को अलग अलग लेवल पर यहां पर देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग यहां पर समझ सकते हैं, और इससे डायरेक्ट भी क्वेश्चन आप लोग कई बार बनते हुए नजर आते हैं। तो इसको लेकर कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। तो प्रोज एंड कॉन्स भी मैंने आप लोगों को बता दिए, अब आप लोगों के माइंड में इसको लेकर क्लैरिटी रखनी है, ठीक है। तो यहां पर मैंने आप लोगों के दो आर्टिकल डिस्कस कर दिए, एक तो पुराना भी आर्टिकल डिस्कस कर दिया जो कि बेसिकली यहां पर बात कर रहा था इसके बारे में, और फिलहाल भी क्या क्या प्रोविजन है। एक छोटा सा पॉइंट और यहां पर जो कि आप लोगों के लिए पूरा एक तरीके से दो आर्टिकल कवर करा देगा, कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ सिस्टम और पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ सिस्टम में हमारे देश के अंदर में हम लोग क्या फॉलो करते हैं, ये आप लोगों को पता है। हम लोग parliamentary form of system follow करते हैं। तो यहां पर आप लोगों को पता है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ सिस्टम जो रहता है वो हम लोगों ने इसलिए अडेप्ट किया क्योंकि हमारे ऊपर जो है वो अंग्रेज रूल करके गए और वो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ सिस्टम ही फॉलो किया करते थे, तो इसलिए हम लोग भी पार्लियामेंट्री फॉर्म सिस्टम ही फॉलो करना यहां से स्टार्ट कर दिया क्योंकि वो ईजी था एक्सेप्ट करना, ये आप लोग यहां पर बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये बात याद रखिएगा, इसको लेकर कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। तो कल को कोई कंफ्यूजन होगा तो आप लोग उसको बताइएगा, उसको दूर किया जाएगा। ये सारी की सारी चीजें कई बार डिफरेंस लिखने के लिए आ जाता है प्रेसिडेंट फॉर्म और पार्लियामेंट्री फॉर्म सिस्टम में। तो यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा पार्लियामेंट्री फॉर्म में हमारे देश में जो नेता हैं वही कानून बनाते हैं, वही मंत्री बनते हैं और वही उसको बेसिकली ग्राउंड लेवल पर देखते हुए नजर आते हैं। पर लेकिन यहां पर सेपरेशन ऑफ पावर आप लोगों को देखने को मिलेगी प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ सिस्टम में। यहां पर नेता दूसरे होते हैं और बेसिकली जो कानून बनाने वाले दूसरे होते हैं, ये चीजें आप लोग समझ सकते हैं। एग्जीक्यूटिव ब्रांच के जो मेंबर रहते हैं वो लेजिस्लेटिव का भी काम करते हैं, पर लेकिन यहां पर क्लियर बिटवीन सेपरेशन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से यहां पर पार्लियामेंट जो है वो इलेक्ट करती है हेड। यहां पर जो हेड होता है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहां तो हमारे देश में क्या होता है, आप लोग अपने प्राइम मिनिस्टर साहब को डायरेक्टली इलेक्ट थोड़ी ना करते हो, आप लोग अपने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को इलेक्ट करते हो। उदाहरण के तौर पर बनारस वालों ने प्राइम मिनिस्टर को चुनकर भेजा, तो इसका मतलब यह कि उन्होंने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को चुनकर भेजा, सांसद को चुनकर भेजा, ना कि प्राइम मिनिस्टर को चुनकर भेजा। प्राइम मिनिस्टर जो बनाया गया वो इनके द्वारा, अपने लोगों के द्वारा बेसिकली जो यहां पर चुनकर भेजे गए, उन्होंने अपनी सहमति से उन्होंने अपने नेता को चुना है फिर, ठीक है। तो याद रखना। तो पार्लियामेंट एक तरीके से इलेक्ट करती है हेड ऑफ द गवर्नमेंट यहां पर, और head can be voted out by the parliament. तो ये आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। गवर्नमेंट जो है वो एक एग्जीक्यूटिव रहती है और प्रेसिडेंट सेपरेट रहता है, और यहां पर डायरेक्टली प्रेसिडेंट बेसिकली इलेक्शन होते हैं, जैसे डोनाल्ड ट्रंप हो गए या ठीक है जो बाइडन साहब हो गए, बराक ओबामा साहब हो गए, ठीक है। यहां पर क्या होता है आप लोगों को देखने को मिलेगा पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम ज्यादा आप लोगों को स्ट्रॉन्ग देखने को मिलता है। अपोजिशन पार्टी जो है इंपॉर्टेंट है, कंट्रोल कर सकती है गवर्नमेंट को, ठीक है। यहां पर पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम जो है उसका रोल आप लोगों को कम देखने को मिलेगा, क्योंकि कानून बनाने का रह गया बस काम पार्लियामेंट के अंदर में बैठने का, बाकी सारे काम के लिए प्रेसिडेंट जो है वो अपने खुद के नुमाइंदे चुन लेता है और अपने हिसाब से यहां पर पावर को एंजॉय करता है। तो ये डिफरेंस आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। तो दोनों आर्टिकल कवर कर दिए कि किस तरीके से प्रेसिडेंशियल फॉर्म सिस्टम की रिक्वायरमेंट होती है, साइमल्टेनियस इलेक्शन क्या होता है, किस किस तरीके से आप लोग कहां कहां पर क्या क्या संविधान में संशोधन करोगे जब ये आएगा, उसके प्रोज एंड कॉन्स क्या होते हैं। अब इसके ऊपर अब क्वेश्चन दूंगा तो मैं आशा करता हूं कि आप लोग क्वेश्चन भी लिखोगे, ठीक है। क्या क्या इंपैक्ट है, क्या क्या प्रोज एंड कॉन्स है, तो एक बेहतरीन सा क्वेश्चन आप लोगों को दिया जाएगा, तो उसको आप लोग जरूर अटेम्प्ट करिएगा। कोई भी कंफ्यूजन अब आप लोगों को लेकर उसके माइंड में नहीं होना, आप लोगों के माइंड में यहां पर उसको लेकर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहां पर ये जो इस तरीके से बीच बीच में इलेक्शन होते हैं, फिर वो वाला फंडा जो है वो आप लोगों को बंद होता हुआ यहां पर नजर आएगा।
आप लोगों को क्या लगता है ऐसा होना चाहिए, येस या फिर नो? ठीक है, तो अपना फीडबैक देकर आप लोग बता सकते हैं ऐसा कुछ होना चाहिए या फिर नहीं, आप लोग अपनी राय यहां पर दे सकते हैं। ठीक है, इसके ऊपर जो क्वेश्चन दूंगा उसको आप लोग जरूर अटेम्प्ट करिएगा। क्वेश्चन आप लोगों के लिए मॉडल आंसर अगर आप लोगों को चाहिए तो आप लोग यहां पर भी कनेक्ट हो सकते हैं। और एनसीईआरटी के मैंने आप लोगों को बताया था कि क्लासेस आज से जो मेन क्लासेस है एनसीईआरटी की वो आप लोगों की स्टार्ट होंगी बेसिकली चार तारीख से, फोर्थ ऑफ दिसंबर से। ठीक है, फिलहाल के टाइम पर जो क्लासेस आप लोगों की स्टार्ट हो रही हैं, आज दो क्लास आएंगी, वो इंट्रोडक्टरी क्लास होंगी, तो उनको आप लोग देख सकते हैं एप्लीकेशन के ऊपर जाकर डाउनलोड कर कर आप लोग, और वो क्लास जो है वो स्टार्टिंग की फ्री क्लास रहेंगी, डेमो क्लास रहेंगी, उनको जिसको भी देखना है वो देख लेना। उसके लिए अलग से फोल्डर है एनसीईआरटी वाला, वहां पर जाकर आप लोग कनेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आप लोग ध्यान रखना। तो जो भी कनेक्ट होना चाहता है तो वहां पर कनेक्ट करना। बाकी संडे में सेशन होगा आप लोगों के लिए कि आंसर राइटिंग में जो कीवर्ड्स होते हैं उनको कैसे आप लोग यूज कर सकते हैं एप्लीकेशन पर, उसके लिए भी आप लोग तैयार रहना। तो उसके लिए भी आप लोगों के साथ में जो है टाइमिंग जो है वो शेयर कर दी जाएगी। वो सबके लिए फ्री है, क्योंकि जो भी गाइडिंग सेशन होते हैं, मैंने बेसिकली ये चीजें मुझे लगा कि अच्छी रहेंगी कि भले ही कोई क्लास लेता है, ज्वाइन कर पाता है एप्लीकेशन पर, चाहे नहीं कर पाता है, पर लेकिन एटलीस्ट यहां पर यह रहेगा कि पर्टिकुलर पर्सन जो है वो यहां पर गाइडिंग सेशन अपने ले सकता है। ठीक है, तो गाइडिंग सेशन में आप लोगों के लिए यहां पर फ्री ऑफ कॉस्ट रहते हैं सारे, ताकि आप लोग अपनी जो है चीजों को सही से लेकर चल सको। ठीक है, आइए अब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। ये जो आर्टिकल है ये भी काफी शानदार और काफी इंटरेस्टिंग आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलेगा। आप लोगों ने दोस्तों सुना होगा कि अंगदान को महादान बोला जाता है। अगर अंगदान जो है वो महादान है तो इसका मतलब यह कि आज की डेट में अगर मान लीजिए कल को चलकर यहां पर किसी रीजन की वजह से अगर मेरी डेथ होती है तो मैं अपनी आंखें किसी को दान कर देता हूं, मेरा हार्ट दिल जो है वो किसी के पास में चला जाता है, मेरी किडनी किसी के पास में चली जाती है, तो एक इंसान जो है वो कितने सारों की लोगों की जान बचा सकता है, आप लोग यहां पर ये देख सकते हैं। तो यहां पर मेरे जाने के बाद भी मेरी आंखें इस दुनिया को देखती हुई नजर आ सकती हैं। इसी के साथ में आप लोग सोच सकते हो मेरा दिल जो है वो किसी के दिल में धड़कता हुआ नजर आ सकता है कि हाँ मेरा दिल जो है वो अभी जिंदा रहेगा, मेरी किडनी भी अपना काम करती हुई यहां पर नजर आएंगी। तो ये इतना ज्यादा एक तरीके से आप लोग बोल सकते हो कि एक इंसान की बॉडी कितने सारे लोगों की बॉडी में काम कर सकती है। इस चीज को और ज्यादा अप्रिशिएट करने के लिए केरला की सरकार ने बड़ा सही स्टेप उठाया। उन्होंने क्या किया है कि ट्रांसप्लांट गेम लगा दिए, यानी कि जिन्होंने अंग दान किए हैं और जिन्होंने अंग दान लिए हैं उन दोनों को यहां पर बेसिकली पब्लिक में लाकर कई सारे गेम यहां पर खेले जाएंगे। इससे यह होगा कि आने वाले टाइम में लोगों को जिनको ये लगता है कि यार बॉडी में से अंग निकल जाना या फिर यहां पर एक तरीके से किसी और का अंग अगर बॉडी में आता है तो इससे दिक्कत हो सकती है, तो उसको सबको यहां पर साइड में कर कर यह दिखाया जाएगा कि ये लोग जो हैं ये अपनी हेल्दी लाइफ यहां पर इंजॉय कर रहे हैं। अगर मैं आप लोगों को यहां पर मैप दिखाऊं तो हमारे देश के अंदर में कहां कहां पर ऑर्गन डोनेशन अच्छे लेवल पर देखने को मिलता है, तो पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, इसी के साथ में आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला, ये वो राज्य हैं जहां पर अच्छे खासे लेवल पर हम लोग डोनेट करते हैं। पर लेकिन फिर भी डोनेशन इतना नहीं है जिसको यहां पर हम लोग अप्रिशिएट कर सकें कि हाँ भाई साहब सबको यहां पर अंग मिल जाते हैं। ठीक है, ये जो एरिया है बाकी का, यहाँ पर लोगों के मन में इसको लेकर शंका होती है। आप लोग खुद सोचो, किसी इंसान के घर वाले की डेथ हो गई है और उसको बोलो कि यार तुम्हारे घर वाले की बेसिकली आंखें निकालनी है या दिल निकालना है, तो लोग नॉर्मली इसको अलाउ नहीं करते हैं। उनको ये लगता है कि एक तरीके से बॉडी के साथ में छेड़खानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो वो वाली फीलिंग यहाँ पर आती है क्योंकि एक फीलिंग अटैच रहती है। पर लेकिन थोड़ा सा उससे ऊपर उठकर अगर हम लोग सोचना स्टार्ट कर दें कि एक इंसान है वो बेसिकली अगर जब उसकी डेथ हो जाती है तो मिट्टी में मिल जाएंगे सारी की सारी चीजें, पर लेकिन अगर उसकी बॉडी का कोई भी पार्ट अगर किसी के अंदर चला जाता है और वो पार्ट जो है वो उसके जाने के बाद भी जिंदा रहता है, तो ये आप लोगों को खुशी फील करनी चाहिए कि हाँ यार इंसान चला गया, पर लेकिन उसकी वजह से कोई और देख रहा है, एक तरीके से अपनेपन की फीलिंग आप लोगों को वहां पर होनी चाहिए। तो ये चीजें यहां पर हमारे देश के अंदर में ऑर्गन डोनेशन, इसके चलते पहले जो काफी कम हुआ करते थे लगभग 2013 में, ये अवेयरनेस के चलते चलते आज की डेट में बढ़े हुए हैं। 2017 तक का डेटा है, अभी आगे इनको और बढ़ाने के लिए और काम चल रहा है। इसमें लाइफ सेविंग कौन कौन से होते हैं, जैसे दिल हो गया, ठीक है, इंटेस्टाइन हो गई, पेनक्रियाज हो गया, किडनी, लंग्स, लीवर या कोरोना, ये सारी चीजें आप लोग यहां पर देख सकते हैं। ऑर्गन और टिश्यूज यहां पर जिनका डोनेशन यहां पर देखने को मिलता है। सबसे बड़ी बात यह, सोच के देखो किसी इंसान की अगर आंखें खराब हो गई हैं, वो इंसान दुनिया को देख नहीं पाएगा, अगर किसी ने उसको अपनी आंखें दान कर दी तो सोचकर देखो यहां पर कि वो इंसान जो है फिर से दुनिया देख पाएगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कितना फायदा यहां पर ग्राउंड लेवल पर देखने को मिलेगा। तो यही चीजों को अप्रिशिएट करने के लिए यहां पर कोशिश की जा रही है। अब अब से पहले आप लोगों को याद होगा एक आर्टिकल मैंने डिस्कस किया था जिसमें indian express का आर्टिकल था कि एज पैंसठ साल के ऊपर में यहां पर गवर्नमेंट ने एंड कर दी है कि कैप यहां पर कि उनको ऑर्गन जो है उनके बारे में बात नहीं की जा रही थी कि organ from the dead donor, यानी कि किसी की अगर डेथ हो गई है तो यहां पर यह बोला गया था कि यहां पर जिसकी एज जो है वो 65 से नीचे होगी उसी को ऑर्गन मिलेगा। क्यों भाई, 65 से ऊपर एज वाला इंसान नहीं है क्या? उसको जिंदगी जीने का एक तरीके से उस इंसान को जिंदगी जीने का हक नहीं है क्या? तो इसके ऊपर काफी बड़ा चेंज किया गया था यहां पर सरकार के द्वारा। क्यों? क्योंकि यह बोला गया था कि राइट टू लाइफ तो यार हर एक इंसान को है ना। अब मान लीजिए मेरी एज कल को चलकर, कल को बोल रहा हूं <laughs> मेरी एज आगे चलकर अगर अगर मान लीजिए मेरी एज आगे चलकर मान लीजिए सत्तर साल हो जाती है, ठीक है, तो जब मेरी एज सत्तर साल हो जाएगी क्या मेरा हक नहीं है आगे जीने का? अगर मान लीजिए आगे चलकर मेरी किडनी खराब हो गई और किसी ऐसे इंसान की डेथ हो गई है जिसके मेरी किडनी जो है वो मुझे यहां पर किडनी देना चाहता है, मुझे किडनी मिल जाती है, तो क्या वो मुझे मतलब हक नहीं है उसको किडनी को लेने का? क्या किसी जवान को ही हक है? वो अलग बात है कि प्रेफरेंस जवान को देना चाहिए, उसकी जिंदगी ज्यादा बची हुई है प्रैक्टिकल तरीके से अगर देखा जाए। पर लेकिन इसमें यहां पर यह भी तो हो सकता है ना, आप लोग खुद सोच के देखो, मैं मैं थोड़ा सा इसको जो मैं बताने जा रहा हूं इसको थोड़ा सा अलग तरीके से सोचना, जो मुझे ये आर्टिकल पढ़ते हुए बेसिकली चीज देखने को मिली। मान लीजिए एक इंसान मैं हूं, मैं एक नॉर्मल कॉमन इंसान हूं आप लोगों की तरह, ठीक है। अगर मान लीजिए मुझे एक किडनी की जरूरत है, ठीक है, उस टाइम पर मेरी एज जो है सत्तर साल है, ठीक है, उसी टाइम पर एक देश का साइंटिस्ट है, ठीक है, उन देश के साइंटिस्ट की एज भी सत्तर साल ही है, ठीक है, तो यहां पर प्रेफरेंस किसको मिलना चाहिए? मैं एक टीचर हूं, कोई नहीं, चलो मेरे जैसे पता नहीं कितने टीचर और भी होंगे, पर साइंटिस्ट जो है वो जो देश के अंदर में पता नहीं कितनी बड़ी चीजें कर रहे हैं यहां पर, एक तरीके से सोचो साइंटिस्ट की जगह अब आप लोग अगर कंपेयर नहीं कर पा रहे तो एपीजे अब्दुल कलाम सर को रख लो।
तो मेरी लाइफ ज्यादा इंपॉर्टेंट है या फिर एपीजे अब्दुल कलाम सर की लाइफ ज्यादा इंपॉर्टेंट है? तो यहां पर आप लोग प्रेफरेंस दे सकते हो कि हाँ कि एपीजे अब्दुल कलाम सर को बचाना चाहिए। क्यों? क्योंकि देश की जो है बेसिकली आप लोग सोच सकते हो कि एक तरीके से कितनी बड़ी एक तरीके से इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है जिनको हम लोगों को एक तरीके से बचाना चाहिए और हमारे देश को कितना फायदा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो टीचर तो मेरे जैसे तो और भी हैं दुनिया भर के, कितने सारे टीचर हैं, कोई और भी टीचर बन के आ जाएगा, पर मिसाइल मैन तो एक ही है ना यहाँ पर। तो यहाँ पर इनको बचाना चाहिए। तो यहाँ पर प्रेफरेंस तो आप लोग दे सकते हो अगर आप लोग चाहो, पर लेकिन अगर एक इंसान अगर जिंदा रहना चाहते हैं और उसको ऑर्गन मिल रहा है, आप लोगों ने बोल दिया कि पैंसठ साल से ऊपर के इंसान को ऑर्गन नहीं मिलेगा, तो ये तो यार सीधा सीधा फंडामेंटल राइट का हनन हो गया पार्ट थर्ड के अंदर में। आर्टिकल 21 आप लोगों को राइट टू लाइफ देता है, इस इंसान को भी जिंदा रहने का हक है, आप लोग ये बोल सकते हो, ठीक है। तो यहां पर साइंटिस्ट के, यहां पर तो एपीजे अब्दुल कलाम सर को बचाएंगे, ठीक है, मुझे छोड़कर, ठीक है ना। <laughs> मैं खुद भी अपनी किडनी दे दूंगा अगर उनको जरूरत पड़ेगी, अगर उनको बचाने की जरूरत पड़ती है, अगर वो धरती पर होते हैं, ठीक है। क्योंकि इस तरीके से हम लोग को फोकस देकर यहां पर चलना पड़ेगा। तो ये चीजें प्रेफरेंस बस इतना दिया जा सकता है अगर दे सकते हो। इसके अलावा अगर आप लोग प्रेफरेंस ये दोगे कि पैंसठ साल का हो गया ये इंसान, इसको नहीं देनी है किडनी क्योंकि ये तो पैंसठ साल का हो गया, तो ये गलत बात है। तो इसको यहां पर हटा दिया गया और ये काफी इंपॉर्टेंट है यहां पर कि हर एक इंसान का यार अधिकार है, उसको किस तरीके से रहना चाहिए, ठीक है। तो ये चीजें आप लोग यहां पर समझ सकते हो। तो ऑर्गन पर लेकिन दिक्कत क्या है हमारे देश में, आखिर ये, ये लिमिट क्यों लगा रखी थी? किसी चीज के पीछे कोई ना कोई रीजन होगा ना। इसके पीछे बार ये लगा रखी थी और फिर इस बार को इसलिए हटाया गया क्योंकि यहां पर यह बार इसलिए थी कि ऑर्गन डोनेशन हमारे देश में काफी कम देखने को मिलता था। तो जो देखने को मिलता था उसके लिए सोच रहे थे कि यार कुछ ना कुछ जवान लोगों को मिल जाए यहां पर, ठीक है, ताकि उनकी जिंदगी अभी बची हुई है। बुजुर्ग लोगों की तो वैसे भी काफी कम एक तरीके से मतलब एज इतनी हो चुकी है, आगे ज्यादा बची नहीं है, तो ऑर्गन जो है वो वेस्ट जाएगा। ये उस टाइम पर सोचते हैं लोग जब यहां पर ऑर्गन की कमी होती है, ठीक है, क्योंकि लेने वाले और देने वालों में डिफरेंस इतना ज्यादा है जिसकी कुछ हद नहीं है। देने वाले बहुत कम है और लेने वाले जो है ऑर्गन बहुत ज्यादा है, ये आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। इसके बारे में अगर आप लोग बेसिकली यहां पर देखकर देखो आप लोग यहां पर कि जितने यहां पर आज की डेट में एक डेटा में अभी यहां पर एक डेटा लेकर आया था एग्जैक्टली, ये देखो यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा ऑर्गन डोनेशन रेट जो है 0.52 पर मिलियन आप लोगों को देखने को मिलता है। स्पेन के अंदर में एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को बताऊंगा, ये आप लोग यहां पर देख सकते हैं। ये अभी जोमेटो के द्वारा एक काफी बड़ा चेंज किया गया, उसको मैं कंपेयर करके आप लोगों को बताता हूं। अगर आप लोग कोई ऑर्डर करते हो, जोमेटो से खाना मंगाते हो या फिर स्विगी से आप लोग खाना मंगाते हो, तो वहां पर क्या था, प्लास्टिक की स्पून आया करती थी उसके साथ में। तो प्लास्टिक की जब स्पून आया करती थी वहां पर तो क्या होता था, यहां पर यह था कि अगर आप लोगों को प्लास्टिक की स्पून नहीं चाहिए तो आप लोग टिक कर दो कि हाँ हम लोगों को नहीं चाहिए। तो इसकी वजह से कौन टिक करता है, कौन इतना याद रखता है, तो दुनिया भर की प्लास्टिक की स्पून जो थी वो लोगों के पास में पहुंचा करती थी। पर लेकिन उन्होंने क्या किया, इसको जस्ट उल्टा कर दिया और उन्होंने स्पेन वाला काम किया। उन्होंने ये बोल दिया अब ये टिक ऐसा का ऐसा ही यहां पर ये बेसिकली ये गोला है, अब बोल दिया अगर प्लास्टिक की स्पून चाहिए तो आप लोग इसको टिक कर दो। दोनों में कोई ज्यादा डिफरेंस है नहीं अगर आप लोग सोचोगे, पर लेकिन आप लोगों को यकीन नहीं होगा, मतलब 90% लोग ने जो है इसको टिक ही नहीं किया। और पहले 90% लोगों के पास में प्लास्टिक की स्पून वो ऐसे ही जाया करती थी।
मैं अगर आज की डेट में आप लोगों से बात करूं, ये एक साइकोलॉजिकल चेंज होती है कि हमारे पास में चीजें जो हैं बेसिकली हम लोग उसको ध्यान ही नहीं देते हैं, पर लेकिन अगर हमको करना पड़े तो हम लोग उसको करते भी नहीं, टिक तक नहीं लगाते हैं। अगर हम लोगों को चाहिए कि नहीं यार टिक लगाना भूल गए, ठीक है, पर लेकिन कई सारे लोग उसको लगाते नहीं है, तो इसकी वजह से 90% प्लास्टिक की जो चम्मचें थी वो यहां पर बेसिकली इन्वायरमेंट में जाने से बच गई। ऐसा ही स्पेन के द्वारा यहां पर एक काम किया गया, ये पर्सनली मुझे काफी अच्छा लगा और ये हमारे देश के अंदर भी बेसिकली होना चाहिए। स्पेन के अंदर में क्या करते हैं, स्पेन पहले आप लोग देख लो, ये है अपनी प्यारी कंट्री, यहां से स्पेन देखोगे तो आप लोगों को यहां पर स्पेन नजर आएगा। स्पेन के अंदर में ऑर्गन डोनेट करने वाले सबसे ज्यादा लोग आप लोगों को देखने को मिलेंगे। उन्होंने ये कर दिया कि हर एक इंसान को जो है ऑर्गन डोनेट होगा, अगर इंसान की जो है डेथ हो जाती है या फिर कोई ऐसी चीज होती है अकस्मात, तो हर एक इंसान का ऑर्गन जो है वो उसका डोनेट किया जाएगा। अगर किसी को अपना ऑर्गन डोनेट करने से बचाना है, ऑर्गन डोनेट नहीं कर रहे हैं, तो प्रॉपर एक फॉर्म फिल कर कर देना पड़ेगा। मतलब समझ गए आप लोग यहां पर। एक तो अगर ये इसका अपोजिट बोल देते कि हर एक इंसान जो है जिसको ऑर्गन डोनेट करना है वो आकर फॉर्म फिल कर लो, कौन जाएगा फॉर्म फिल करने, कोई भी नहीं जाएगा। अब यहां पर उन्होंने इसका अपोजिट बोल दिया कि अगर किसी को ऑर्गन डोनेट करने से बचाना है, हर एक इंसान को करना है, जिसको नहीं करना है उसको फॉर्म फिल करना पड़ेगा। तो यहां पर वो जोमेटो वाला जो चम्मच वाली बात की है वो आप लोगों को बिल्कुल यहां पर देखने को मिलेगी। तो अगर हमारे देश में भी हम लोग कुछ ऐसा कर देते हैं तो दोस्तों यकीन मानो ऑर्गन डोनेशन की संख्या आप लोगों को बहुत ज्यादा बढ़ती यहां पर नजर आएंगी। इसीलिए स्पेन के अंदर में आज के डेट में आप लोगों को इतनी चीजें देखने को मिलती है। पर लेकिन हमारे देश के अंदर में ऑर्गन की जो रिक्वायरमेंट है और जो सप्लाई है वो आप लोगों को बहुत ही कम देखने को मिलेगी, ठीक है। ऑर्गन की अगर बात करें, जैसे यहाँ पर किडनी हो गया, लीवर हो गया, हार्ट हो गया, पेनक्रियाज हो गया, ठीक है, तो कितने हार्वेस्ट किए गए यहाँ पर और रिक्वायरमेंट कितनी है, रिक्वायरमेंट आप लोगों को लाखों में देखने को मिलती है। हमारे देश में प्रेजेंट टाइम पर टॉप फाइव स्टेट अगर आप लोग याद रखें तो देखना, मतलब मैंने आप लोगों को बोलता ना कि आधे में राम और आधे में गाम, वो आप लोगों को यहां पर भी नजर आ जाएगा। तेलंगाना, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, गुजरात और कर्नाटका, इसके अंदर में 85% ऑर्गन डोनेशन हो जाता है, समझ रहे हैं। मतलब टोटल मिलाकर हमारे देश के अंदर में 28 राज्य हैं, 28 राज्य में से 5 राज्य में से 85% ऑर्गन डोनेशन हो जाता है। मतलब आप लोग सोच के देखो, हमारे देश में यूपी जो है इतना बड़ा पॉपुलस राज्य है, यहां पर हमारे देश में बिहार जो है इतना बड़ा पॉपुलस राज्य आप लोगों को देखने को मिलेगा। आप लोगों को जब ये डेटा मैं बता रहा हूं तो मुझे उस टाइम का वो डेटा याद आ रहा है। हमारे देश के अंदर में अगर मैं आप लोगों से बात करूं, आप लोग सोच के देखो, अगर आज की डेट में गैप में आप लोगों को बताऊं, absolute number of third number आप लोगों को ट्रांसप्लांट के बारे में बात करेंगे वर्ल्ड में, हमारे देश के अंदर में रिक्वायरमेंट होती है, एस्टिमेशन है कि 1.5 से लेके 2 लाख पर्सन, ठीक है, उनको चाहिए, पर लेकिन मिलते कितने, 8000 को। मतलब 2 लाख लोगों को ऑर्गन की रिक्वायरमेंट है, पर लेकिन 8000 लोगों को लगभग मिल पाता है हर साल। अब मैं जब इस आर्टिकल को पढ़ रहा था तो मेरा कनेक्शन चला गया कहीं और पर। वो कनेक्शन कहां चला गया? मेरा कनेक्शन चला गया रोड एक्सीडेंट के लोगों के ऊपर में। आप लोगों को पता है हमारे देश के अंदर में हर साल जो है 4 से 5 लाख जो है रोड पर एक्सीडेंट होते हैं, जिनमें से 1 से 1.5 लाख लोगों की जान चली जाती है।
आप लोग सोच के देखो, एक से डेढ़ लाख लोगों की जान चली जाती है और एक से डेढ़ लाख लोग जिनकी जान चली गई है, इतना ही रिक्वायरमेंट है हमारे देश के अंदर में आज की डेट में। जैसे कि किडनी का, किडनी की रिक्वायरमेंट आप लोग यहां पर देख सकते हैं, ठीक है, अस्सी हजार के करीब यहां पर लीवर ट्रांसप्लांट की रिक्वायरमेंट है यहां पर, पर मिलते कितने हैं, ओनली अट्ठारह सौ। तो सोच के देखो जिनका एक्सीडेंट की वजह से यहां पर डेथ हो रही है, अब इंसान तो चला गया, अब उसके ऑर्गन को अगर इस्तेमाल कर कर किसी इंसान की अगर हम लोग जान बचा पाते हैं तो ये कैसा रहेगा, आप लोग यहां पर ऐसे देखो, ठीक है, ये समझ सकते हैं। हार्ट और जो लंग्स होते हैं यहां पर, ये आप लोग बोल सकते हैं। कई बार क्या होते हैं, जैसे आप लोग ना कई सारे लोगों को जैसे कई सारी बीमारी होती है, लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज होती है, तो उसको भी हम लोग प्रिवेंट कर सकते हैं। तो यहां पर देख सकते हैं आप लोग, यहां पर ओनली हार्वेस्टेड फ्रॉम द ये ब्रेन डेड पर्सन। कई बार ऐसा होता है, आप लोगों ने देखा ना होगा कि वेंटिलेटर पर यहां पर रखे हुए हैं, तो वहां पर कौन कौन से लोग हैं उनसे हम लोग इनको ले सकते हैं। तो वेंटिलेटर पर रखे हुए लोगों से भी हम लोग ये देखो यहां पर रोड एक्सीडेंट वाली बात है, ठीक है, तो इनको अगर हम लोग इस्तेमाल कर पाए तो सोचो कितने सारे लोगों को हम लोग नई जिंदगी दे सकते हैं। पर लेकिन मिलती कितनी है आप लोग ये अंदाजा लगा सकते हैं। तो ये सबसे बड़ी समस्या देखने को मिलती है। तो केरला के द्वारा जो ये इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है, मैं तो इसको सैल्यूट करता हूं। इस तरीके का इनिशिएटिव अगर देखने को मिलता है तो अगर जिंदगी में आप लोगों को भी अगर डोनेट करने का मौका मिले तो आप लोग भी जरूर डोनेट करना जिंदगी में। इससे क्या होता है, अंगदान महादान की कैटेगरी में आता है, किसी इंसान की जिंदगी आप लोग बचाकर चले जाएंगे, जाने के बाद भी आप लोग इस दुनिया में धरती पर रह जाएंगे, है कि नहीं। तो ये बातें हैं। हमारे देश के अंदर में इसको देखने वाली ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है, national organ and tissue transplant organisation, जिसको N O T double N O double T O बोलते हो आप लोग, ये ऑर्गेनाइजेशन है। ऐसी ऑर्गेनाइजेशन क्यों बनाई गई है और किसके अंडर में आती है, ministry of health and family welfare के अंडर में आती है। दोस्तों जितना आसान मैंने आप लोगों को शब्दों में समझा दिया, इतनी आसान चीजें हैं नहीं है। ऑर्गन की कालाबाजारी होती है, कई सारी तो साउथ इंडिया की मूवी आप लोगों ने देखी होगी, वहां पर ऑर्गन की कालाबाजारी भी देखने को मिलती है। जो इंसान मर गया हॉस्पिटल में क्या करते हैं, उसके ऑर्गन निकाल के फटाफट सील साल के पोस्टमार्टम करके घर वालों को बॉडी पकड़ा दी और फिर उठा के क्या करते हैं उसको बार, उसको बेसिकली अगर हॉस्पिटल में ही किसी को चाहिए उनसे डबल डबल प्राइस में ऑर्गन लेते हुए यहां पर नजर आते हैं। ऐसी ऐसी गंदी हरकतें भी हमारे देश के अंदर में देखने को मिलती हैं, जिसके चलते यहां पर लोगों का फिर विश्वास उठता हुआ नजर आता है। आप लोगों ने ब्लड डोनेट किया, वो ब्लड जो है उन्होंने डोनेशन का तो फ्री में गया उनके पास में, उन्होंने मार्केट में ले जाकर उसको बेच दिया। तो यहां पर फिर लोगों का ट्रस्ट बेसिकली घटता हुआ नजर आता है। जब ऐसी मूवीज बनती हैं मार्केट के अंदर में कि किस किस तरीके से लोगों के ऑर्गन निकाले जा रहे हैं और कैसे कैसे उसको बेचा जा रहा है, सोचो इंसान के शरीर का जो एक तरीके से बॉडी है उसी का धंधा बना दिया इन लोगों ने, तो ये फिर एक नेगेटिव इंपैक्ट भी यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो नेशनल ऑर्गन और tissue removal and storage network और इसी के साथ में नेशनल बायोमटेरियल सेंटर, दो डिवीजन आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो काम करते हैं। इसके आप लोगों को ऑफिस अलग अलग भी देखने को मिलेंगे रीजनल लेवल पर।
छत्तीसगढ़, वो सॉरी चंडीगढ़, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता और गुवाहाटी में देखने को मिलेंगे। और स्टेट लेवल पर भी यहाँ पर 12 स्टेट है जिन्होंने अपना खुद का ये स्टेब्लिश कर रखा है, जिसको बोलते हैं state state organ tissue transplant organisation. तो ये जरूरी है, ये इतना इंपॉर्टेंट है कि इसके ऊपर वर्ल्ड डे भी सेलिब्रेट किया जाता है, वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे, ठीक है। तो यहाँ पर लेस प्लीज, यहाँ पर देखो एक तरीके से यहाँ पर एक नहीं कहीं ना कहीं लोगों को प्रमोट किया जा रहा है कि डोनेट ऑर्गन और सेव लाइफ्स। तो ये बातें आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल है, कल को चलकर क्वेश्चन पूछे जाए आप लोगों से लिखने के लिए भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि डिस्कस करने मेजर क्या है नीड है, ताकि आज की डेट में ऑर्गन डोनर हम लोग बन सकें और लोगों को यहाँ पर इसके लिए राजी किया जा सके। तो इसके लिए क्या क्या स्टेप हम लोग को उठाने चाहिए, तो ये आप लोग यहाँ पर बता सकते हैं। आप लोग ही क्या रहे इसके बारे में आप लोग बताइए, और कैसा लगा ये आर्टिकल। जो बेसिकली लाइव देख रहे होते हैं आप लोग फीडबैक भी दे दिया करो साथ साथ में, ठीक है। तो यहाँ पर जितने लाइव देख रहे हैं अपना फीडबैक भी दे दो, बाकी कैसा लगा ये आर्टिकल आप लोग बताइए यहाँ पर। तो इसके चलते एक क्वेश्चन भी आप लोगों के सामने यहाँ पर, ये ऑर्गन डोनेशन के बारे में बात की जा रही है। ऑर्गन डोनेशन रेट जो है वो 0.5 पर मिलियन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। डोनेशन रेट जो स्पेन में है वो हाईएस्ट है, ये 49 पर, पर आप लोगों को मिलियन यहाँ पर देखने को मिलेगा, 49.6। और हमारे देश के अंदर में आप लोग देखो यहाँ पर, ठीक है, इंडिया जो है less than 1/4 state donate है, more than the more than the 3/4 organ. तो ये यहाँ पर बात की जा रही है। मैंने पाँच स्टेट के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था, ठीक है, तो उससे आप लोग समझ सकते हैं। पाँच स्टेट ऐसे हैं, उन पाँचों के पाँचों के नाम आप लोग बता दीजिए जिससे ऑर्गन डोनेशन मैक्सिमम आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है। तो आंसर क्या हो गया इसके लिए? इसके लिए आंसर हो गया यहाँ पर डी। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से यहाँ पर पूछा गया है एग्जाम के अंदर भी, और लिखने के लिए भी अगर क्वेश्चन दूँगा तो उसके लिए भी आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। देखो चीजों को पढ़ लेना, मैंने कल एनसीईआरटी वाला चैप्टर लिया था, उसमें भी आप लोगों को बता बेसिकली बात बताई थी, जो एनसीईआरटी गाइडेंस वीडियो ली थी, कि चीजों को पढ़ लेने में बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा इतना मजा नहीं है जब तक आप लोग चीजों को पढ़कर किसी को समझाना दो और उसके ऊपर कम से कम आप लोग 50-100 शब्द ने लिख के देख लो, ठीक है, तब तक इसका मतलब यह है कि आप लोगों ने उस चीज को अंडरस्टैंड ढंग से किया नहीं है, अगर आप लोगों को उसको बेसिकली लिखा ही नहीं जा रहा है, ठीक है। तो कोशिश ये करनी है हमेशा, अगर कोई भी आप लोगों के सामने कोई भी अगर आप लोगों ने टॉपिक पढ़ा है तो ये करना है कि उस टॉपिक को आप लोगों को लिख लेना है, लिख के देखना है कि क्या हम लोग इसके बारे में 50-100 शब्द लिख पाएँगे, वरना फिर वही काम होगा जो आप लोगों ने ट्वेल्थ फेल मूवी के अंदर में देखा होगा, जब वो ias ऑफिसर बोलता है कि अच्छा अपने बारे में लिखो तुम, ठीक है, अपने बारे में भी वो इंसान वो है वो ढंग से नहीं लिख पाता, कह रहे तो बहुत ही आसान टॉपिक हो जाएगा। रियलिटी में बता दूं आप लोगों को, लिखना एक कला है, लिखना एक आदत है, अगर नहीं लिखोगे तो नहीं लिख पाओगे एग्जाम के अंदर में, तो इसलिए ट्राई जरूर किया करो ताकि आप लोग अपनी एक तरीके से अपने माइंड को उस पैटर्न में आप लोग डाइवर्ट कर सको कि कैसे कैसे चीजें लेकर चलनी है, ठीक है। चलिए यहां तक का आई होप कि आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी आ गई होगी। अब मैं आप लोगों के लिए लेकर चलता हूं एक नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। यहां पर यह आप लोगों को एक editorial देखने को मिलेगा। यहां पर बात की जा रही है किसके बारे में, यहां पर बात की जा रही है हमारे देश की रेपुटेशन के बारे में। हमारे देश की रेपुटेशन जो है वो अभी खतरे में पड़ गई। सर क्या बात कर रहे हो, ऐसे कैसे खतरे में पड़ गई?
क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बदतमीजी की पराकाष्ठा पार करते हैं। अभी आप लोगों को पता है कनाडा ने यहां पर हमारे ऊपर आरोप लगाए थे कि हमारे देश के अंदर, हमारे देश के लोगों ने यहां पर कनाडा के सिटीजन को मार दिया। सबसे पहले तो जिसको तुम अपना सिटीजन बता रहे हो वो हमारे देश में एक टेररिस्ट है, ऐसी ऐसी हरकतें कर चुका है, तुम उसको अपना सिटीजन बता रहे हो, पहले तो यही घटिया चीज है। अभी कनाडा के बाद पैटर्न पे, कनाडा के पाथ पर यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका चल रहा है। पब्लिकली आकर ये बात तुम इंटरनली सरकार के साथ में शेयर कर सकते हो ना, पर लेकिन देश के ऊपर ये प्रेशर बनाने का तरीका होता है। कनाडा के बाद में यूएसए ने साफ साफ बोला है कि हमारे देश के अंदर में यहां पर जो पन्नू साहब हैं, जिनका नाम है गुरवंत पंत, गुरवंत सिंह पन्नू, तो यहां पर उनको मारने की साजिश यहां पर की गई है। और नाम यहां पर बताया गया कि निखिल गुप्ता, जिसके द्वारा यहां पर ये काम करने की कोशिश यहां पर की गई है। ये फाउंडर है यहां पर एक तरीके से यहां पर जो कि खालिस्तानी मूवमेंट को लेकर चलने वाले एक इंसान है, जो चाहते हैं हमारे देश में से खालिस्तानी जो एक तरीके से एरिया निकाल कर रखा जा सके। तो यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या निकल कर आती है? सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये निकल कर आती है कि जब इंटरनेशनल लेवल पर एक, एक बहुत ही पावरफुल देश किसी देश के ऊपर में ऐसे आरोप, ऐसे चार्ज लगाता है, तो कहीं ना कहीं ये सोचने के लिए मजबूर हो जाते हैं कि रियलिटी में यार कहीं ना कहीं आप लोग सोच के देखो, आप लोग आज की डेट में अपने किसी एरिया में रहते हैं, ठीक है, किसी ने आप लोगों के ऊपर में झूठा चार्ज लगा दिया और आप लोगों को पुलिस पकड़ के ले गई, भले ही आप लोग छुटकर जेल से आ गए, पर लेकिन लोग क्या बोलेंगे, लोग ये बोलेंगे कि यार ये तो ना इंसान ना जेल में गया था, ठीक है, तो आप लोगों को बुरी नजरों से देखना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये चीजें देखो, घटिया तो हरकत इतनी है हमारे देश के अंदर में, अगर किसी लड़की के साथ में देश के अंदर में रेप होता है तो यहां पर उसी लड़की को अलग नजरिए से देखना स्टार्ट कर देते हैं, इसमें उसकी क्या गलती थी, उसके साथ में रेप हो गया। अगर देखना है बुरी नजरों से तो उस इंसान को देखो ना जिसने हरकतें की है। तो ये हमारे देश का आप लोगों को नॉर्मली माइंडसेट आप लोगों को देखने को मिल रहा है, खासकर सोसाइटी का माइंडसेट मैं आप लोगों को बता रहा हूं, ठीक है। यहां पर फोकस किस पर रहता है? फोकस रहता है यहां पर उस पर जिसका रेप हुआ है, ना कि उस इंसान पे जिसने किया है। वो तो एक तरीके से ऐसे घूमता है जैसे कि बहुत ही बड़ा एक काम करके आया, अगर वो बच जाता है तो ठीक है, अगर नहीं पकड़ा जाता है, ये भी चीजें बहुत सारी देखने को मिलती है। तो समाज के अंदर में जैसा पैटर्न है ऐसा ही आप लोगों को इंटरनेशनल लेवल पर देखने को मिलेगा। किसी देश के ऊपर में पहले कनाडा ने आरोप लगा दिया, फिर उसी देश के ऊपर में यूएसए ने आरोप लगा दिया, तो दूसरे देश जो हैं वो सतर्क बन जाएंगे लेकर इस चीज को कि हाँ इंडिया तो ऐसा करता है, उसके खिलाफ जो भी कोई ऐसी हरकतें करता है ये उसको बेसिकली मारने की कोशिश करता है। पर सबसे खतरनाक चीज पता है क्या है? वो इंसान ये बोल रहा है जो अपने आप में दोगला है। यूएसए ने जब इसके ऊपर कोई अटैक करता है, इसके साथ में कोई हरकतें करता है, पाकिस्तान के अंदर में घुसकर इन्होंने ओसामा बिन लादेन को मारा। समझ रहे हैं आप लोग, यहां पर अफगानिस्तान के अंदर जाकर घुस गए यहां पर ये, मतलब तुम करो तो सही है और हम करें तो गलत है, ये दोगलापन ये आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का। और ये चाहता है देश के ऊपर में प्रेशर बनाना। मैंने बताया था ना पहले इन्होंने क्या किया, रसिया को डील करने के लिए चाइना को सपोर्ट किया, चाहे रसिया को अफगानिस्तान से निकालने के लिए इन्होंने बेसिकली तालिबान को सपोर्ट किया। अभी चाइना आगे निकल गया, चाइना को कंट्रोल करने के लिए इंडिया को सपोर्ट कर रहे हैं, इंडिया को कंट्रोल करने के लिए पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हैं, पाकिस्तान को अलग से कंट्रोल किए हुए है बेसिकली यहां पर। तो ये सारी चीजें आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी। यूएसए खेलता हुआ नजर आता है हर एक लेवल पर, वो एक इस तरीके का खिलाड़ी हो चुका है आज की दुनिया में, क्योंकि रिसोर्सेज हैं दुनिया भर के, पैसा है दुनिया भर का, जिधर चाहता है उधर वो मजे लेता हुआ नजर आता है। तो अगर यूएसए के यहां से अगर कोई ऐसी चीजें निकल कर आती है तो ये कहीं ना कहीं एक तरीका नेगेटिव माइंडसेट हमारे बारे में इंटरनेशनल लेवल पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। और ये आप लोगों को पता है कनाडा और यूएसए जो है वो फाइव आई का भी पार्ट है। आप लोग बताए फाइव आई में कौन कौन से देश आते हैं। फाइव आई में यूएसए और कनाडा तो मैंने बता दिया, एक और बता देता हूं यूके, बाकी के दो देश और बच गए, उनका नाम आप लोगों को बताना है। ये एक दूसरे के साथ में सीक्रेट इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं। तो उस टाइम पर तो इन्होंने कनाडा का साथ देने से मना कर दिया था जब कनाडा ने आरोप लगाया। अब नई प्लॉटिंग लेकर आ रहे हैं कि इंडिया हमारे देश के अंदर भी ऐसा कुछ करने जा रहा है। तो ये आप लोग यहां पर समझ सकते हैं, ठीक है। अगर ऐसा कुछ करने जा भी रहे हैं तो गलत क्या कर रहे हैं आप लोग ये बता दो। ये हरकतें तो तुम भी करते हो ना, अगर तुम्हारे देश के ऊपर कोई अटैक करता है, अगर हम ये सेम हरकत कर रहे हैं तो हम भी अपने देश के टेररिस्ट को जो हमारे देश को डिवीजन करना चाहता है, डिवाइड करना चाहता है, तो हम भी उसके खिलाफ कुछ ऐसा कुछ कर रहे हैं। तो इसमें गलत क्या कर रहे हैं आप लोग खुद बताओ, क्या हम लोग कुछ गलत कर रहे हैं? अगर कोई हमारे देश का डिवीजन करना चाहता है, हमारे देश के अंदर में टेररिस्ट अटैक करवाता है, हमारे देश के समाज को वो डिवाइड करना चाहता है, तो क्या ये हम कुछ गलत कर रहे हैं? यार तुम भी वही कर रहे हो, हम भी ये कर रहे हैं। तुम कर रहे हो तो भाई साहब शाबाशी, तुम डेमोक्रेसी लेकर आ रहे हो, पता नहीं क्या क्या कर रहे हो, और हम कर रहे हैं तो भाई साहब हम लोग गलत हैं। तो ये चीजें आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। तो फाइव आई के चट्टे बट्टे यहां पर इनके द्वारा ये काम किया जा रहा है। तो यूएसए बेस जो इस तरीके से चीजें देख रही है ऑर्गेनाइजेशन, यहां पर हमारे देश के द्वारा बोला गया, गवर्नमेंट ने क्या रेस्पॉन्स दिया? गवर्नमेंट ने यहां पर बोला, सबसे पहली बात तो यह है कि ये पब्लिकली कमेंट नहीं आना चाहिए था, ठीक है। इन्होंने बिल्कुल कनाडा वाली हरकत की है, जैसे कनाडा ने कनाडा मतलब कनाडा का आप लोग देखो उन्होंने क्या हरकत की है, ये बदतमीजी की प्रकाष्ठा नहीं देखने को मिलेगी आप लोग यहां पर। कनाडा के प्राइम मिनिस्टर पार्लियामेंट में आकर चिल्ला चिल्ला कर बोल रहे हैं कि हमारे देश के नागरिक को इंडिया ने मार दिया। अब भाई साहब ये बात तो डायरेक्ट गवर्नमेंट को बता सकता था, गवर्नमेंट के सामने भी ये बात जो है बाद में आई, उन्होंने ये बातें यहां पर बेसिकली बाद में गवर्नमेंट को पहुंचाई, पहले अपनी असेंबली अपनी जो है पार्लियामेंट उसके अंदर में जाकर इन्होंने वो नहीं कहते कि नंगा डांस किया पहले। अब सेम काम यूएसए कर रहा है इसी पैटर्न में। भाई तुम ये बातें आकर भी तो बोल सकते हो ना कि भाई यार ऐसा कुछ हो रहा है बता दो, पहले तो आप लोग सबूत इकट्ठे करो, अगर आप लोगों के पास में प्रूफ है वो दिखा दो, उसके बाद में बातें करो। ये सारी की सारी जो होती हैं ये सारे होते हैं गेम, ये गेम इनके द्वारा यहां पर खेले जा रहे हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये प्रेशर बनाने की कोशिश यहां पर की जाती है। इंडिया ने बोला कि हाई लेवल इंक्वायरी बैठाएंगे, देखेंगे, पर लेकिन सीरियस इस तरीके के आरोप पब्लिकली इस तरीके लगाना सही नहीं है। तो यहां पर कहीं ना कहीं एक रिलेशन में भी आप लोगों को यहां पर इसका इंपैक्ट देखने को मिलता है। ये हमको रो रो कर थक गए कि हम लोग इनको सपोर्ट करें यूक्रेन के मुद्दे पर, ये हमारे पीछे पड़े रहे, हम लोग को हर जगह अपने हिसाब से चलाने की कोशिश की, पर लेकिन इस तरीके के इशू निकाल कर लेकर आना ये सामने वाले को एक और ज्यादा अपने से दूर करने वाली बात होगी। इसलिए हम लोगों ने कुछ भी शाम दाम दंड भेद लगा लो, हम लोगों ने रशिया के खिलाफ एक बार भी जाकर वोट नहीं डाला, क्योंकि हमको पता है कि इनकी हरकतें क्या हैं। ये वही देश है जब हमारे ऊपर अटैक किया जा रहा था बेसिकली, और यहां पर बांग्लादेश के साथ में यहां पर वो चीजें चल रही थी जिसके ऊपर सैम बहादुर मूवी आप लोगों को देखने को मिलेगी, और यूएसए ने यहां पर पाकिस्तान को सपोर्ट करने के लिए अपना वॉरशिप भेज दिया था। वो तो भला उस टाइम पर यहां पर रशिया का कि साइड में रशिया आ गए यहां पर, तो उसकी वजह से यहां पर चीजें बढ़ गई, क्योंकि इंदिरा गांधी जी ने फ्रेंडशिप ट्रीटी यहां पर साइन कर रखी थी, तो उसकी वजह से यहां पर चीजें नॉर्मल हो गई, वरना आज की डेट में कुछ और ही नजारा आप लोगों को देखने को मिलता। तो ये है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की हरकतें। तो ये तो एक ऐसा देश है जो कि अपने फायदे के लिए ये कितना भी गिर सकता है, किसी की भी चाट सकता है, ये वो वाला देश आप लोगों को देखने को मिलेगा।
कॉन्सिक्वेंसेस क्या देखने को मिलेंगे, अब देखने वाली बात है कि आगे चलकर इंडिया किस तरीके से इस चीज को लेता है। डिप्लोमेटिक ये रिलेशन में गड़बड़ होती नजर आ सकती है यहाँ पर, क्योंकि आज की डेट में यूएसए जो है वो बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है इंडो पैसिफिक रीजन में। तो इस तरीके की हरकतें करते तो वो फिर से अपने आप को हमको ये चीजें सतर्क कर रहा है कि चाइना को टैकल करने के चक्कर में यूएसए की गोद में जाकर मत बैठ जाना, ये हमको ये सतर्क कर रहा है बेसिकली यूएसए अपने आप ही। ये बात आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। तो ये तो हमारे लिए एक तरीके की चेतावनी आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो देखते हैं क्या सोल्यूशन निकल कर आता है, कहीं ना कहीं आगे चलकर जो भी चीजें होंगी तो इसमें यही बातें बताई गई। पर लेकिन ये कंसर्न की बात है कि पब्लिकली आकर किसी के ऊपर ये कमेंट कर देना ये कितने हद तक सही है, तो ये थोड़ा सा एक तरीके से सोचने वाली बात यहां पर देखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये एक पूरा आर्टिकल था यहाँ पर इंडिया और यूएसए के रिलेशन के बारे में। तो हल्का सा आइडियाज के बारे में आप लोग रख सकते हैं, कोई डाउट आप लोगों को यहाँ पर इसके बारे में नहीं होना चाहिए, ठीक है। थैंक यू डियर याद दिलाने के लिए। धरा था मेरा गला <laughs> गला जो है वो पकड़ने लगा था, ठीक है, मेरे माइंड से ही निकल गया था। <clears throat> मतलब लगभग जैसे एक घंटा जैसे ना, जैसे नॉर्मली वीडियो रिकॉर्ड करके डालते हैं तो उसमें क्या होता है कि जैसे टॉपिक खत्म हो गया तो उसमें बीच में रुक जाते हैं, पर लेकिन जब लाइव होती है ना वीडियो तो तब ये ऑप्शन नहीं रहता है, मतलब उस टाइम तो फिर मतलब लगातार जो है वो अपना चलती रहती है स्पीड में चीज़ें, तो उसकी वजह से चीज़ें ऐसी हो जाती हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोग देख सकते हो। तो इसलिए चल मतलब मैं भूल गया था तो उसके लिए थैंक यू इतनी केयर करने के लिए। आइए अब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। फीडबैक भी दे दिया करो आप लोग, वीडियो को लाइक कर कर बता दिया करो आर्टिकल कैसा लगता रहता है आप लोगों को, ठीक है। जो भी नए नए जुड़ते रहते हैं, जैसे स्टार्टिंग में कम बच्चे होते हैं, नए नए जुड़ते रहते हैं, तो आप लोग अपना फीडबैक भी दे दिया करो, ठीक है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है ये भी आज का ही एडिटोरियल आप लोगों को देखने को मिलेगा। मेरी कोशिश ये रहती है कि आज के दिन के जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल एडिटोरियल रहते हैं कम से कम सारे एडिटोरियल कवर कर लें, क्योंकि वो आप लोगों को सोचने समझने की क्षमता बढ़ाते हुए नजर आते हैं कि कोई कैसे सोच रहा है, ठीक है। अभी एक आर्टिकल जो है ये आप लोगों को देखने को मिलेगा म्यांमार के बारे में। म्यांमार जिसको आप लोग बर्मा भी बोलते हैं, ठीक है। तो बर्मा हमारे देश के जो अगर देखोगे आप लोग चार राज्य को नॉर्थ ईस्ट के टच करता हुआ नजर आते हैं, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। वहां पर अभी आर्मी रूल कर रही है, आर्मी एक तरीके से वहां पर पावरफुल है और वो रूल कर रही है। तो आर्मी रूल कर रही है काफी लंबे समय से, काफी लंबे समय मतलब फरवरी 2021 में आर्मी ने क्या किया था, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट को उठाकर फेंक दिया और सारी की सारी पावर जो है वो अपने हाथ में ले ली। जब से इन्होंने सारी की सारी पावर जो है वो अपने हाथ में ली है तब से लेकर आर्मी यहां पर रूल कर रही है। और आप लोग खुद सोच के देखो, एक देश के ऊपर आर्मी रूल कर रही है, एक देश के ऊपर डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट रूल कर रही है, कौन सा देश जो है वो ज्यादा फला फूलेगा, आर्मी वाला या डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट वाला? समझ में नहीं आ रहा है तो मैं और अच्छे से समझाता हूं आप लोगों को। आप लोगों को याद होगा कि हमारा देश जो है वो 1947 में आजाद हुआ था। याद नहीं है तो बहुत ही बुरा होगा, ठीक है, अगर ये भी बात याद नहीं है। उस टाइम पर याद होगा कि हमारे देश के अंदर में डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट आ गई थी 1952 में और उसने हमारे देश के अंदर में रूल करना स्टार्ट किया। पर पाकिस्तान के अंदर में ऐसा कुछ नहीं देखने को मिला, वहां पर आर्मी लीडर रूल, रूल कर रहे थे, ऐसा आप लोग बोल सकते हो, ठीक है। तो उसके चलते यहां पर एक साइड में आर्मी लीडर रूल कर रहे हैं, एक साइड में चीज देखने को मिल रही है।
बांग्लादेश एक ऐसा रीजन है जो कि हमारा बंगाल हुआ करता था और उस बंगाल से मैक्सिमम आप लोगों को हमारे देश के अंदर में जो फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट चले हैं उसकी जमीन, उसका गढ़ माना जाता था यहां पर बेसिकली बंगाल को। इसीलिए अंग्रेजों ने शाम दाम दंड भेद लगा के 1905 में बंगाल का विभाजन किया ताकि हिंदू मुस्लिम यूनिटी जो है उसको खत्म किया जा सके। इसी को आगे चलते हुए उन्हें 1909 में मुस्लिमों को अलग से इलेक्ट्रोल इलेक्ट्रोल जो मतलब इलेक्ट्रोल रोल दे दिया ताकि उसको और ज्यादा डिवाइड कर सके। इसी को आदमी चल के उन्होंने 1919 में और कम्युनिटी को यहां पर डिवाइड कर दिया। तो इससे आप लोगों को यह देखने को मिला उन्होंने शाम दाम दंड भेद लगा के डिवाइड किया। पर लेकिन जैसे ही देश आजाद हुआ, अब यहां पर ये वो एरिया था जो कि आजादी के लिए लड़ रहे थे, अब इनको फिर से आजादी नहीं मिल रही है, फिर से आर्मी ने रूल करना स्टार्ट कर दिया, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड ये बेसिकली चीजें नहीं देख पा रहे हैं। इसीलिए बांग्लादेश के अंदर ये मूवमेंट होना लाजमी था, थोड़ा लेट हो गया पर लेकिन होना लाजमी था यहां पर ये। इसीलिए आज के दिन बांग्लादेश जो है वो एक आजाद कंट्री के तौर पर है। तो आर्मी एक जगह रूल कर रही है, दोनों एक साथ में आजाद हुए, एक कहां पहुंच गया और दूसरा कहां रह गया। तो इसी तरीके से आप लोग समझ सकते हैं जब डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट जो होती है तो जनता के द्वारा अपनी गवर्नमेंट चुनी जाती है, इसीलिए उसको डेमोक्रेसी बोलते हैं और डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट बोलते हैं। पर लेकिन अगर जनता यहां पर गवर्नमेंट नहीं चुनेगी और आर्मी रूल करेगी तो आर्मी का डिसिप्लिन आप लोगों को पता है, आर्मी किस तरीके से चीजों को लेकर चलती है। आर्मी जो है वो वेलफेयर की चीजों के लिए नहीं बनाई गई है, आर्मी जो है वो सिक्योरिटी के चीजों के लिए बनाई गई है। आर्मी आप लोगों को सिक्योरिटी तो प्रोवाइड करा सकती है, आर्मी आप लोगों को वेलफेयर प्रोवाइड नहीं करा सकती है। आज की डेट में अगर इंटरनेशनल लेवल से आप लोगों को इन्वेस्टमेंट चाहिए तो कोई भी सरकार नहीं चाहेगी कि वो आर्मी जो एक तरीके से रूल वाली सरकार के अंदर में जाकर इन्वेस्टमेंट करे, कोई नहीं चाहेगा यहां पर, क्योंकि सबको पता है कि जनता का गुमार कल को फूटेगा किसी न किसी टाइम पर। जिस दिन जनता का गुमार फूटेगा उस दिन फिर यहां पर इनका जो है बस्ता जो है सिमटता हुआ नजर आएगा। तो अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर दिया यहां पर आकर तो कल को आपका बिजनेस जो है वो ठप होता हुआ नजर आएगा। तो कोई भी समझदार इंसान जो है वो ऐसे स्टेप नहीं उठाता है, ये बात आप लोग यहां पर समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहां से ये बहुत ही बेसिक सी बातें मैं आप लोगों को बता रहा हूं। तो आज की डेट में ये चीजें कहीं ना कहीं म्यांमार के अंदर में देखने को मिल रही है, क्योंकि यहां पर म्यांमार की आर्मी जिस तरीके से रूल कर रही है तो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट को हटाकर वहां पर लोकल जो पार्टी है यहां पर, जो कि यहां पर इनके द्वारा टीबीए भी बोला गया, जिसको यहां पर थर्ड ब्रदरहुड अलायंस बोला गया, उन्होंने भी यहां पर अभी रिसेंटली यहां पर इस चीज को लेकर प्रोटेस्ट करने स्टार्ट कर दिए हैं। और कहीं ना कहीं आर्मी जो है उस लेवल पर वहां पर चीजें भी नहीं प्रोवाइड करा रही है। मतलब आप लोग सोचो इंप्लॉयमेंट जनरेट करना है, ठीक है, आप लोगों को यहां पर आज की डेट में अगर हम लोग को यहां पर कोई ना कोई सोशल सिक्योरिटी स्कीम चलानी है, किस तरीके से इकोनॉमी को आगे लेकर चलना है, क्या आर्मी उसको ढंग से डील कर पाएगी? तो यहां पर मूवी के अंदर जो आज मूवी रिलीज हो रही है उसका एक डायलॉग मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि मुझे ट्रेनिंग मिली है आर्मी की, मतलब मेरे लिए वो सलामत, आपको ट्रेनिंग मिली है पॉलिटिकल पार्टी बनने की, पॉलिटिशियन बनने की, आपको वो सलामत। यानी कि दोनों अपने अपने एरिया में अगर काम करें तो वो ज्यादा इफेक्टिवली यहां पर काम कर सकते हैं। तो यहां पर जो आर्मी की जो नियत है वो नहीं कहते कि सैम तुम कुछ और करना तो नहीं चाह रहे हो, मतलब एक तरीके से तख्ता पलट तो नहीं करना चाह रहे हो, तुम कर वो बोलते हैं कि क्या मैं करना नहीं चाह रहा हूं या कर नहीं सकता हूं। तो यहां पर वही बात है, तो यहां पर तुम कर नहीं सकते हो जब वो बोलती है, वो बोलता है कि ये बात नहीं है, मैं कर सकता हूं पर करना नहीं चाह रहा हूं, ठीक है। तो यहां पर नीयत का डिफरेंस आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यहां पर म्यांमार की आर्मी की जो है वो नीयत खराब आप लोगों को नजर आती है, जिसकी वजह से यहां पर म्यांमार के अंदर में ये इंसिडेंट आप लोगों को यहां पर देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो बहुत ही बेसिक सी है। अगर म्यांमार के अंदर में प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में आप लोग सोच के देखो, अगर यहां पर डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट आती है म्यांमार के अंदर में और यहां पर सही तरीके से वो चीजें स्टेब्लिश की जाती है, हमारे नॉर्थ ईस्ट के लिए भी काफी फायदा देखने को मिलेगा। वरना हमारे लिए क्या प्रॉब्लम रहेगी, हमारे लिए सीधी सीधी ये प्रॉब्लम रहेगी कि बहुत सारे रिफ्यूजी आज की डेट में बांग्लादेश में जा रहे हैं, यहां से म्यांमार से निकल निकल कर अलग अलग हमारे नॉर्थ ईस्ट में एंट्री करने की कोशिश कर रहे हैं। अभी रिसेंटली आप लोगों ने देखा होगा, तो हमारी सिक्योरिटी के लिए भी ये एक खतरा बनता हुआ नजर आता है। ये दिक्कतें आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी। तो ये बहुत ही बेसिक सी बातें मैं आप लोगों को यहां पर बता रहा हूं जो कि आप लोग समझ सकते हैं। देखिए जो भी लेट आता है ना, जैसे कई सारे बच्चे लेट आते हैं तो सॉरी लिखते हैं, ये आप लोग फील किया करो रियलिटी में, ठीक है, क्योंकि अगर आप लोग फील नहीं करोगे तो आप लोग गलती करते चले जाओगे। अगर कोई गलती कर दी है ना, जर्मनी के अंदर में कॉन्सेप्ट होता है सेल्फ पनिशमेंट। हिटलर के द्वारा वहां पर जब रूल किया गया जर्मनी के अंदर में, तो जर्मनी एक तरीके से ऐसा बन गया कि उनको आगे किसी हिटलर की जरूरत नहीं पड़ी। मतलब लोग जो है अपने आप को सेल्फ पनिशमेंट, अगर आप लोगों को मैंने बोला ना कि आप लोग को ये शेड्यूल फॉलो करना है और आप लोगों के सामने ये शेड्यूल रख दिया है और ये शेड्यूल आप लोग फॉलो नहीं कर पाए हैं, आप लोगों ने शाम को अपना प्लान भी बनाया था और वो प्लान आप लोग फॉलो नहीं कर पाए, तो आप लोग को अपने आप को पनिश करना चाहिए। ये नहीं कि आप लोग कोई और पनिश करेगा। सेल्फ पनिशमेंट सबसे ज्यादा अच्छा पनिशमेंट देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि सेल्फ पनिशमेंट जो होता है वो एक प्रोग्रेसिव होता है। प्रोग्रेसिव कैसे? जैसे मान लीजिए आज जो है आप लोग टाइम पर नहीं उठे, ठीक है, अगर टाइम पर नहीं उठे, लेट उठ रहे हो ना, तो अगर लेट उठ रहे हो तो आज आप लोग क्या करना है, जब भी आप लोग एक्सरसाइज करोगे, आप लोग अगर मान लीजिए 30 मिनट या 15 मिनट एक्सरसाइज करते थे तो आज एक्सरसाइज को 10 मिनट बढ़ा देना। अपने आप को पनिशमेंट भी ऐसा दिया करो ताकि आप लोगों की बॉडी पर उसका पॉजिटिव इंपैक्ट पड़े, ठीक है। अगर आज जो है कल डिसाइड किया था कि 5 घंटे पढ़ना है, नहीं पढ़े, तो आज जो है 2 घंटे एक्स्ट्रा पढ़ना है, ठीक है। तो ये आप लोग अपने आप को पनिशमेंट दिया करो और ये किसी को दिखाने की जरूरत नहीं है, ये अपने ही अंदर रखो और ये आप लोगों की लाइफ में जो इंप्रूवमेंट लेकर आएगा ना, भाई साहब क्या गजब का चेंज आप लोगों की बॉडी में देखने को मिलेगा। और आप लोगों का जो माइंडसेट होगा ना, आप लोगों को कभी भी गलती करने के लिए किसी की और की जरूरत नहीं पड़ेगी कि कोई और आप लोगों को बताए कि आपने गलती कर दी है। अपनी गलती आप लोग खुद सुधारते हुए नजर आओगे और इसकी वजह से जो लाइफ में एक्सपोनेंशियल चेंज आएगा ना, वो आप लोग देखना क्या मजा आएगा, ठीक है। मतलब ये होगा, इसमें सबसे बड़ा चेंज पता है क्या है? अक्सर जब डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटी की बात आती है तो इंसान जो है वो अपने लिए चीजें सोच नहीं पाता है, पर लेकिन अगर आप लोगों ने सोचना स्टार्ट कर दिया ना, तो आपने अपने आप को एक थर्ड इंसान की तरीके से देखना स्टार्ट कर दिया, यानी कि कोई और आप लोगों को देख रहा है और वो पनिश कर रहा है। इस तरीके से अगर आप लोगों ने अपने आप के अपने आप को देखना स्टार्ट कर दिया तो अपने लिए जो डिसीजन लोगे ना वो इतने बेहतरीन होंगे, क्योंकि आपको आपसे ज्यादा कोई नहीं जानता है और उसके बेसिस पर जब आप लोग डिसीजन लोगे तो रिजल्ट भी इतना ही शानदार आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये कॉन्सेप्ट फॉलो करके देखो, जब जब आप लोगों को लगता है आप लोगों ने कुछ चीज डिसाइड किया और वो चीज आप लोग नहीं कर पा रहे हो, उस टाइम पर बोल देना कि आज जो है ना, देखो इस तरीके की चीजों में चेंज मत करना कि कम सोना है या फिर कुछ इस तरीके की चीजें करनी जिससे आप लोगों की बॉडी पर नेगेटिव इंपैक्ट पड़े, ऐसी चीजें करो इससे पॉजिटिव इंपैक्ट पड़े, ठीक है। आज जो है दो आंसर लिखने हैं, आज ना तीन आंसर लिखने हैं। आप लोगों को पनिशमेंट देने का तरीका बताओ मैं आप लोगों को क्या करना चाहिए। आप लोग अक्सर देखते हो कि जो भी काम आप लोग जिंदगी में करना चाहते हैं वो काम आप लोग याद रखना, वो काम हमेशा आप लोगों को बेसिकली जो सक्सेस की राह पर लेकर जाएंगे वो बोरिंग लगेंगे। उनको एक ए फोर साइज की सीट पर लिख लेना कि टाइम पर उठना बोरिंग लगता है, ठीक है, आंसर राइटिंग करना बोरिंग लगता है, अच्छा, एक्सरसाइज करना बोरिंग लगता है, अच्छा, मतलब ये सारे आप लोगों को नॉर्मली बोरिंग काम करने को मिलते हैं। जब भी पनिश करने का आप लोगों को मौका मिले अपने आप को, तो वही बोरिंग काम अपने आप को दे देने हैं, ठीक है। तो अपने दिमाग को अपने कंट्रोल में रखो, ना कि आप लोग अपने दिमाग के कंट्रोल में आओ। ये आप लोग देखना, फिर आप लोगों को कितना ज्यादा फायदा देखने को मिलेगा, इसका डायरेक्ट रिजल्ट आप लोग अपनी लाइफ में नजर आएगा, ये बात की मैं गारंटी देता हूं, ठीक है। तो यहां से आप लोग समझ सकते हैं। तो ये काफी अच्छा है एक तरीके से यहाँ पर, मतलब पर्सनली मुझे अच्छा लगता है, मैंने कई बार इसका यूज किया है, इसलिए मैं आप लोगों को बता पा रहा हूँ। तो जिंदगी में यूज करके देखो, रिजल्ट आएगा बिल्कुल। वही गांधी जी वाली बात, पहले मैं तो छोड़ दूं गुड़ खाना, तभी तो आप लोगों को बताऊंगा। तो ये चीज आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी, ठीक है। तो I hope कि आप लोग इसके साथ में कनेक्ट कर पा रहे होंगे, ओके। बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहां पर बात की जा रही है फतेह टू के बारे में। अक्सर आप लोगों के वनडे टाइप एग्जाम में मैच करने के लिए पूछ लिया जाता है कि ये मिसाइल सिस्टम किस किस देश का है, या कौन सी कम्युनिटी कहां पर परेशान है, या कौन सा एरिया है, वो मैच करने के लिए आता है। और स्टेट पीसेस तो बड़ी फ्रीक्वेंटली पूछता है। तो ईरान के द्वारा शोकेस कर दिया गया अनटेस्टेड, अब तक टेस्ट भी नहीं किया गया, हाइपरसोनिक मिसाइल जिसका नाम है फतेह टू, ठीक है। तो यहां पर ये फतेह टू जो है, ये इसके बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन है। ये एक तरीके से इसका मतलब होता है कॉन्करर। तो यहां पर ये फारसी एक शब्द आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ईरान के द्वारा डेवलप यहां पर किया गया और फर्स्ट डोमेस्टिकली वर्जन आप लोगों को देखने को मिलेगा। और ये क्या है, हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल आप लोगों को देखने को मिलेगी फतेह, ठीक है। तो ये हाइपरसोनिक गाइडेड एक तरीके से जो मिसाइल है यहाँ पर, ये लिक्विड फ्यूल आप लोगों को देखने को मिलेगा। और रेंज जो है ये ये 1500 किलोमीटर आप लोगों को देखने को मिलेगी। वेलोसिटी कितनी है, ये 15 मैक यहाँ पर वेलोसिटी इसकी बोली गई है, ठीक है। हाइपरसोनिक अगर आप लोग यहां पर देखोगे तो उसका नॉर्मली क्या रहता है कि स्पीड जो है एटलीस्ट पांच मैक तो यहां पर होनी चाहिए। अब मैं आप लोगों को यहां पर इनमें डिफरेंस समझाता हूं, आप लोग यहां पर इनको अच्छे से समझ पाओगे। और ये कई बार आप लोगों से पूछा जाता है, अगर डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं वहां पर भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछे गए हैं। एक होता है यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा क्रूज मिसाइल। तो जो भी यहां पर सबसोनिक, सुपरसोनिक या हाइपरसोनिक मिसाइल होती है, ये क्रूज मिसाइल की कैटेगरी में आती है। क्रूज मिसाइल की कैटेगरी में आती है मतलब क्या है, क्रूज मिसाइल की कैटेगरी का मतलब ये है इनको डिवाइड किया जाता है बेसिकली बैलिस्टिक मिसाइल और यहां पर बेसिकली क्रूज मिसाइल आप लोग बोल सकते हैं। इनमें क्या डिफरेंस रहता है, जो बैलिस्टिक मिसाइल होती है वो यहां पर पहले इन्वायरमेंट से बाहर जाएगी और अपना एक प्रॉपर पाथ फॉलो करेगी और वो पाथ फॉलो करते हुए वो आकर अपने जो है टारगेट को हिट करेगी। तो ये बैलिस्टिक मिसाइल आप लोगों को देखने को मिलेगी, यानी कि उसकी एक प्रोजेक्ट ट्रेजेक्टरी होती है, उसको बैलिस्टिक ट्रेजेक्टरी बोलते हैं, यानी कि उसका रास्ता जो होता है उसके नाम पर उसका नाम यहां पर रखा गया है, ठीक है। तो ये इन्वायरमेंट से बाहर जाती है और फिर आती है। पर लेकिन जो यहां पर ये सुपरसोनिक हाइपरसोनिक ये वाली मिसाइल है, ये बिल्कुल सीधा जाकर टारगेट करती है इस तरीके से। तो यहां पर ये वाला फंडा आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये इसके बारे में आप लोग यहां पर याद रखते हैं। हाइपरसोनिक वेपन जो है वो ट्रेवल कर सकता है एटलीस्ट फाइव मैक, यानी कि जो साउंड की स्पीड से पांच गुने तक आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। और इक्विवेलेंट आप लोगों को यहां पर देखने को मिला वन पॉइंट सेवन किलोमीटर पर जो सेकंड की जो स्पीड आप लोगों को देखने को मिलती है, फिर यहां पर छह हजार एक सौ चौहत्तर किलोमीटर पर आवर के हिसाब से यहां पर बात करें। हाइपरसोनिक जो मिसाइल है यहां पर ये, ठीक है, ये एक ऐसी मिसाइल होती है जो कि आप लोगों को अपना जो बैलिस्टिक मिसाइल से डिफरेंट देखने को मिलेगी। इनकी ट्रैजेक्टरी जो आप लोगों को यहां पर नजर आती है वो मैंने अभी बताया कि इस तरीके से आप लोगों को ये ऐसे इन्वायरमेंट में डायरेक्ट भी जाकर वार कर सकती है, ठीक है। बाकी यहां पर अगर देखना हो कि यहां पर सबसोनिक क्या होता है, वन मैक से नीचे, ठीक है, ट्रांसोनिक वन मैक बोल देते हैं, सुपरसोनिक एक मैक से ज्यादा है और हाइपरसोनिक पांच मैक से ज्यादा है, ठीक है। ये रेशियो निकल आता है, मैक एक तरीके की स्पीड होती है, आप लोग ये बोल सकते हो बेसिकली। और ये अलग अलग देश इसके ऊपर काम कर रहे हैं। और ये मिसाइल का फायदा क्या है, इसका बेसिकली एयरक्राफ्ट इनका फायदा क्या है, फायदा यहां पर यह है इनका कि आप लोग जब यहां पर इसको यूज करते हो तो कई बार रडार जो है वो इसको नहीं पकड़ पाती है, तो इसलिए हर एक देश जो है वो इसके बारे में सोच रहा है कि क्यों ना इसका इस्तेमाल किया जाए कि कल को रडार के पकड़े में भी हम लोग नहीं आएंगे। तो ये आप लोग यहां पर समझ सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा यहां पर बोला गया कि which of the following statement correct about Fateh के बारे में बोला गया कि ईरान के द्वारा डेवलप की गई है कि हाइपरसोनिक, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, और लिक्विड फ्यूल रॉकेट प्रोपेलेंट है, ऑल ऑफ द अबव। सही आंसर क्या आप लोगों के हिसाब से, इसका आंसर बताइए, देखता हूं कौन इसका सही आंसर देता है, ठीक है। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि सही आंसर आप लोग दोगे, तो आंसर इसका जरूर देना ताकि मुझे पता चलता रहे कि हाँ आप लोग जो है चीजों को अच्छे से सुनते हुए चल रहे हो, ठीक है। ए वाले कौन है, गलत बात है, ठीक है। आंसर इसका आप लोगों को डी देखने को मिलेगा, ठीक है ना, एग्जैक्टली डी आंसर आप लोगों को देखने को मिलेगा यहां पर। नेक्स्ट जो आप लोगों के सामने आर्टिकल है यहां पर ये बात कर रहा है कि can global biodiversity framework fund make the difference. जो फंड के बारे में मैंने कई बार आप लोगों से बात की है, तो उस फंड के बारे में यहां पर बात की जा रही है, ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क फंड आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। सबसे पहले क्या बात की जा रही है कि यहां पर इसके बारे में याद रखना, ये एक तरीके से नेचर को रिस्टोर करने की बात करते हैं, उसके लिए फंड आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये एक तरीका मोबिलाइज करता है, एक्सेलरेट करता है इन्वेस्टमेंट की कंजर्वेशन के लिए भी हम लोग इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ये फंड स्टैब्लिश किया गया, ये क्वेश्चन पूछा गया था रिसेंटली अभी कि ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फंड जो है ये स्टैब्लिश किया गया था, तो सेवंथ असेंबली यहां पर देखने को मिली यहां पर कनाडा के अंदर में, तब यहां पर इसको स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। तो इसमें बेसिकली कनिमंग जो मॉन्ट्रियल जो ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क के बारे में मैंने डिस्कस भी किया था, यहां पर आप लोगों को याद होगा। तो उस टाइम पर मैंने आप लोगों को बताया था कि यहां पर बायोडाइवर्सिटी को रिस्टोर करने के लिए इस फंड को लेकर आए गए। फिफ्टींथ कॉन्फ्रेंस जो पॉलिटिकल जो यहां पर पार्टीज जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी आप लोगों को देखने को मिली ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी को लेकर जो मतलब लास्ट दिसंबर में, तो वहां पर भी इसको अडेप्ट करने के बारे में बात की गई और ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी के द्वारा इसको मैनेज किया जाता है। तो ये जो फंड है एक तरीके का, ठीक है, ये कंसेंसस के थ्रू है, किसी को ये फोर्स करने के लिए नहीं है। पर हाँ ये बात है कि कहीं ना कहीं अगर ये फंड निकल कर नहीं आता है तो जो जो चीजें बर्बाद हो चुकी हैं उनको हम लोग रिस्टोर नहीं कर पाएंगे, ये दिक्कतें देखने को मिलेगी। तो उनको रिस्टोर प्रोवाइड कराने के लिए ये फंड आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है।
इसके लिए क्वेश्चन अगर आप लोगों से कोई पूछ ले कि ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क फंड के बारे में, तो कौन सी स्टेटमेंट यहां पर आप लोगों के लिए बेसिकली करेक्ट है, ये आप लोगों को बताना है। तो यहां पर ये mobilise investment conservation of the wild species and the ecosystem manage किया जाता है यूएन के द्वारा। सेवंथ जो समिट थी उसमें इसको स्टेब्लिश किया गया, या फिर ऑल ऑफ द अबोव। तो सही आंसर क्या है इसको आप लोग बताओ, देखता हूं आप में से कौन कौन इसका सही आंसर देता है। टॉपिक अभी पढ़ा है, अभी आंसर दे दोगे एक बार को सही है, पर लेकिन एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, जो भी आप लोग यहां पर पढ़ लेते हो, जो भी आप लोग यहां पर देख लेते हो, एक बार शाम को जाकर पांच बजे आप लोग कोशिश किया करो, क्विज जरूर अटेम्प्ट किया करो बेसिकली एप्लीकेशन के ऊपर में। उससे क्या फायदा होगा, उससे वो चीजें आप लोग लंबे समय तक याद रख पाओगे। मुझे पता ही था सबके सबको मुर्गा बना दूंगा अभी के अभी, ठीक है। यहां पर क्या बोला, ये यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम के तहत आप लोगों को यहां पर देखने को मिल रहा है क्या, ठीक है। आप लोगों से क्या बोला यहां पर, कौन मैनेज कर रहा है, ग्लोबल इन्वायरमेंट, ये आप लोगों को मैनेज करता हुआ नजर आएगा यहां पर, ठीक है। ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी, इसका आंसर ए देखने को मिलेगा यहां पर, ठीक है। तो यहां पर क्या कर रहे हैं, यहां पर एक कंजर्वेशन के लिए बात करें, यहां पर किस तरीके से इकोसिस्टम और वाइल्ड स्पीसीज को कंजर्व कर सकते हैं। डी कहां हो गया, सेवंथ में बोला था क्या मैंने, सेवंथ असेंबली के अंदर में है, क्या बोला था यहां पर, अरे एक सेकेंड एक second, statement, one second one second one second, fund establish seventh assembly, fund establish seventh assembly, कौन सा हो गया, ये गलत हो गया, एक सेकेंड, आंसर डी बैठेगा ना इसका, या क्या बैठेगा, ये तो गलत हो गया, गड़बड़ घोटाला हो गया। एक मिनट, मोबाइलाइज कर रहा है, ये स्टैब्लिश किया जा रहा है, फंड स्टैब्लिश ग्लोबल लंदन के अंदर में, स्टेटमेंट में क्या है, दिसंबर फंडर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कमिंग मॉन्ट्रियल। ये क्वेश्चन को इसको ना, इसको अभी रहने दो, जब आप पीडीएफ डाउनलोड करोगे तो इसको देख लेंगे, क्वेश्चन में ही घोटाला हो गया यहाँ पर ये, ठीक है। तो क्वेश्चन को एक बार देख लेंगे फिर से, तो इसके बारे में थोड़ा सा इसको बाद में मैं आप लोगों को कल इसको इसका करेक्ट बता दूंगा। अभी क्वेश्चन ही थोड़ा सा गलत हो गया यहाँ पर ये, ठीक है ना, इसको देख लेंगे एक बार अच्छे से देख लूंगा इसको, फिर इसके बारे में फिर बाद में इसको बताते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी पॉलिसी की फ्रेमवर्क के बारे में बात करें तो 2030 तक का टारगेट इनको लेकर चला जा रहा है कि कैसे कैसे आप अप्रोच करनी है, कैसे कैसे सिटीज आप लोगों को लेकर चलनी है, फाइनेंशियल और बिजनेस सेक्टर को कैसे लेकर चलना है, तो ये चीजें आप लोग यहां पर समझ सकते हैं, ठीक है। कैसे ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आना है, तो ये चीजें हैं जिनको आप लोग यहां पर देख सकते हैं। हाँ हाँ हंस लो, उड़ा लो मेरी मजाक है <laughs> आज तो सरी पकड़े गए हैं। <laughs> मजा आता है ना टीचर को फंसाने में और मजा लेने में, क्या बात है सर, आज आए आज आए ऊँट पहाड़ के नीचे। <laughs> सॉरी यार, उसको क्वेश्चन में उसको फ्रेम करने में थोड़ी सी गड़बड़ हो गई, ठीक है। <laughs> ये सही था। चलिए आगे चलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलेगा यह है पीआईबी का नाइनटीन्थ वर्किंग पार्टी के बारे में बात की जा रही है, बेसिकली डेटा कलेक्शन के बारे में, इंडियन ओशन टूना कमीशन के बारे में यहां पर बात की जा रही है। तो यहां पर क्या है सही, यहां पर बात की जा रही है इंडियन ओशन टूना कमीशन के बारे में। तो यहां पर क्या क्या क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये बेसिकली आप लोग देखिए यहां पर ये एक तरीका इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, हंस लो अब हो गया हंसना पूरा, ठीक है, आप पढ़ लो।
ये ट्यूना एंड ट्यूना लाइक जो फिश है उनके रिसोर्सेज को कैसे हम लोग मैनेज कर सकते हैं। एडेप्ट किया गया था food and agriculture organisation United Nation के द्वारा। 105वां सेशन देखने को मिला था रोम के अंदर में, ठीक है, 1993 में। ऑब्जेक्टिव क्या होता है इसका, कैसे आप लोग कोऑपरेट कर सकते हो, क्योंकि आज की डेट में ओशन के अंदर में जब आप लोग जाते हो वहां किसी एक देश का वहां पर एक नहीं एक आप लोग बोल सकते हो कि प्रभुत्व नहीं है, अलग अलग देश का है, तो कैसे मिलकर हम लोग मैनेज कर सकते हैं। Indian Ocean second largest tuna fishery का सेंटर आप लोगों को देखने को मिलेगा। करंटली 31 कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी है इसके अंदर में, तो मिलकर काम करेंगे और इंडिया मेंबर है इस ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर सेशल्स में आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये बेसिक है, इसके बारे में हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। बाकी कुछ और चीजें हैं यहाँ पर, अगर आप लोग इसको मैप को अगर ध्यान से देखोगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा इंडियन ओशन टूना के बारे में क्या क्या बातें यहाँ पर दे रखी है, ठीक है। आप लोग इसमें जब इसको डाउनलोड करोगे पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा, तब आप लोग इसको और अच्छे से देख लेना, ठीक है। इंडियन ओशन टूना कमीशन के बारे में, तो ये इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि यहाँ पर सस्टेनेबली मैनेज करने के बारे में बात करती है, किसके बारे में, ट्यूना और ट्यूना फिशरी के बारे में, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा ये जो मेंबर है ये एक तरीका, ये मेंबरशिप ओनली ओपन बात की जा रही है ओनली किसके लिए, कोस्टल जो इंडियन ओशन के अंदर में आप लोगों को देखने को मिलेगा। दूसरा हेडक्वार्टर इसका सेशल्स में बोला गया है, यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये बिल्कुल गलत बात है, आप लोग खुद ये देख सकते हैं, कॉमन सेंस है। इंडियन ओशन के लिए थोड़ी ना मैंने अभी बताया कि ट्यूना यहां पर थोड़ी ना पाई जाती है ओनली, इंडियन ओशन में भी पाई जाती है, पर इसका मतलब ये नहीं कि यहीं पर ही पाई जाती है बस यहां पर ये, ठीक है। तो इसको आप लोग यहां पर देख सकते हो, ठीक है। तो ये बेसिकली जो इसको आप लोग थोड़ा सा याद रख सकते हैं। तो जो टूना है यहां पर इस कमीशन के बारे में, तो यहां पर ये दूसरों के लिए भी ओपन है, तो आंसर यहां पर इसका आप लोगों को सी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हल्का सा इसके बारे में आइडिया रख सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन अगर बन जाए, कई बार ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं, और खासकर जहां इंडिया का पार्टिसिपेशन होता है तो याद रख सकते हैं। अभी एक बड़ी दुर्घटना देखने को मिली, सत्रह साल का एक बच्चा जो था वो तुंगभद्रा रिवर के अंदर में डूब गया। देखो हमेशा एक बात ध्यान रखना यार, जिंदगी में ना अपने आप को तीस मार खा नहीं समझना चाहिए, ठीक है, वरना कई बार बिना वक्त जो है जान गंवानी पड़ जाती है, और ऐसे इंसिडेंट जो है वो कई बार देखने को मिलते हैं। ऐसा ही तुंगभद्रा रिवर में यहाँ पर देखने को मिला। तो इसलिए कई बार ना कई सारे बच्चे दूसरे को चढ़ा देते हैं कि देखे तो कूद भी जाएगा क्या, देखे ये हो भी जाएगा क्या, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, बहुत ही ज्यादा एक खतरनाक सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। तो जिंदगी में कोशिश करना कि कभी भी किसी भी इंसान के इस तरीके के बहकावे में आके कोई भी ऐसा स्टेप मत उठाना जो कि आप लोगों को जिसका खामियाजा भुगतना पड़ जाए, इस तरीके से कि जान गंवानी पड़ जाए, ठीक है। तो यहां पर तुंगभद्रा रिवर पहले भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, अगर प्रीलिम्स का पेपर आप लोग उठा के देखोगे तो वहां पर तुंगभद्रा के बारे में क्वेश्चन है। तुंगभद्रा ये रिवर आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी, एग्जैक्टली आप लोगों के सामने यहां पर है, और यहां पर ये कृष्णा रिवर है, इसके साथ में कनेक्टेड है। अभी बात करते हैं, ये जो पर्टिकुलर रिवर है इंडियन पेनिनसुला रिवर है, यानी कि पेनिनसुला क्या होता है, जो तीन साइड से पानी से घिरा होता है, तो उस पर्टिकुलर एरिया में ये रिवर देखने को मिलेगी। कृष्णा रिवर की ट्रिब्यूटरी है यहाँ पर तुंगभद्रा, ये मैंने अभी आप लोगों को दिखा दिया, कृष्णा रिवर के साथ में यहाँ पर कनेक्टेड है। आप लोगों को याद होगा हम्पी के बारे में, हम्पी जो कि कैपिटल है विजयनगर एम्पायर की, यहां पर हुआ करती थी, वो इसी रिवर के किनारे पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। और तुंगभद्रा जो नाम है ना, यहाँ पर ये दो रिवर है, एक का नाम है तुंगा और दूसरे का नाम है भद्रा, ठीक है।
तो इन दोनों को मिलाकर ये क्वेश्चन आप लोगों का बन सकता है कि इन दो रिवर को बनाकर बेसिकली और किसके ट्रिब्यूटरी है और कौन सा हिस्टोरिकल क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछ ले तो आप लोगों से बन सकता है, ठीक है। इसी के साथ में ये नॉर्थ वेस्ट लगभग आप लोगों को देखने को मिलेगी फ्लो करती हुई और यहाँ पर कृष्णा रिवर के साथ में ज्वाइन होती नजर आती है। साउथ वेस्ट मानसून से काफी फायदा होता है यहाँ पर, ठीक है। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। कुछ इसकी ट्रिब्यूटरी है, बाकी दो राज्य से होकर गुजर के बारे में आप लोगों से पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट रूलर के बारे में आप लोगों से पूछा जा सकता है, तो ये भी आप लोग हल्का सा इसके बारे में आइडिया रख सकते हैं कि किसने रूल किया यहाँ पर, ठीक है। तो देवरिया फर्स्ट जो विजयनगर एम्पायर के थे उनके द्वारा डैम बनाया गया तुंगभद्रा रिवर के ऊपर, तो ये भी आप लोग यहाँ पर आइडिया रख सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन कई बार बन जाया करते हैं तो हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। बाकी इसको थोड़ा सा डिटेल में आप लोग देखोगे तो आसपास में आप लोगों को और भी, जैसे यहाँ पर कावेरी हो गई, ये तुंगभद्रा हो गई, तो ऐसे ऐसे भी आप लोग यहाँ पर समझ सकते हो। तो तुंगभद्रा रिवर के बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये यहाँ पर आप लोग देखते हैं। बोला गया ट्रिब्यूटरी है कावेरी रिवर की पहली स्टेटमेंट में। दूसरा बोला गया कर्नाटका और आंध्र प्रदेश में देखने को मिलती है। हम्पी जो कैपिटल है यहाँ पर विजयनगर एम्पायर की, वो इसी रिवर पर आप लोगों को लोकेटेड मिलेगी। सही आंसर आप लोग यहाँ पर बताइए क्या है आप लोगों के हिसाब से, ठीक है, रिफ्रेश कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर वन और टू, टू और थ्री, वन और थ्री या फिर ऑल ऑफ द अबव, आप लोगों के हिसाब से आंसर क्या है। तो अभी मैंने क्या बताया किसकी ट्रिब्यूटरी है यहाँ पर ये, तो अभी मैंने आप लोगों को बताया, तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट गलत होगी, तो इसको आप लोग थोड़ा याद रखिएगा, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। कृष्णा रिवर की ट्रिब्यूटरी है। तो आंसर क्या हो गया, आंसर यहां पर इसका बी हो गया। फर्स्ट स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट हो गई, ठीक है। तो यहां तक कोई भी डाउट आप लोगों के मन में हो तो बताइए, फिर आगे बढ़ते हैं वरना। नेक्स्ट यहां पर बात की जा रही है किसके बारे में, प्रोजेक्ट के बारे में, और प्रोजेक्ट 15 बी के तहत में आईएनएस इम्फाल जो है उसके बारे में बात की जा रही है। थर्ड हमारी कंट्री के अंदर में विशाखापत्तनम के अंदर में तो आप लोगों को देखने को मिलेगा जो एक मिसाइल डिस्ट्रॉयर है उसके बारे में बात करते हैं। तो लार्जेस्ट डिस्ट्रॉयर जो इंडिया के अंदर में कंस्ट्रक्ट किया गया, तो यहां पर जिसकी स्पीड भी आप लोगों को देखने को मिलेगी 300 नोट के जो हिसाब से, तो ये हमारे देश के अंदर में आप लोगों को देखने को मिल रहा है, ठीक है। जिसका डिजाइन है यहाँ पर ये बेसिकली कंगला प्लेस जो कि यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है, ये यहाँ पर आप लोगों के सामने है। इसी के साथ में कंगला प्लेस एक इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल और आर्कियोलॉजिकल साइट भी है मणिपुर के अंदर में। तो ये कहीं ना कहीं आप लोग देखकर देखो, हमारे देश के अंदर में अगर हम लोग कुछ भी ऐसी चीजें स्टार्ट करते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं हम अपने देश के अंदर में चीजों को मैन्युफैक्चर करते हैं और अपने देश के अंदर अलग अलग एरिया में जाकर अगर हम लोग कनेक्टिविटी के बारे में बात करते हैं, कल्चर के बारे में बात करते हैं, तो एक अलग ही इंपैक्ट आप लोगों को यहाँ पर उसका देखने को मिलता है, ठीक है। तो इम्फाल जो स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है तो उसके बारे में बात की जा रही है, तो किससे बिलोंग करता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये याद रखना, ये बेसिकली किससे यहाँ पर Kolkata class, Delhi class, Rajput class या फिर यहाँ पर विशाखापत्तनम क्लास, तो ये विशाखापत्तनम क्लास से आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हल्का सा आइडियाज के बारे में आप लोग यहाँ पर रख सकते हैं। ये जो क्वेश्चन मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा, ये जो आर्टिकल, इस पे स्टार लगा लेना, क्योंकि इसके बारे में कई सारी बातें मैं आप लोगों को बताऊंगा और अच्छे से डिस्कस करेंगे, मोर इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों को जानने को मिलेगी। सबसे पहले आप लोग ये बताइए क्या बात है, क्या कह रहे हैं, आज तो 1500 का आंकड़ा क्रॉस करेंगे, काफी दिन हो गए आप लोगों को, कम से कम अब तो टाइम से आ जाया करो, 1500 का आंकड़ा क्रॉस करो चलो आज, ठीक है।
ये 16 तक पहुंचाओगे आज इसको। अभी यहां पर इंपॉर्टेंट क्या है, नेशनल कैडेट्स कोर्स के बारे में बात करते हैं। आप में से किसी ने कभी एनसीसी ली है, बताइए जरा। एनसीसी के बारे में अगर बात करें तो सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी अभी यहां पर इसकी देखने को मिली, तो उसी के चलते यहां पर न्यूज में आ रहा है। इसके बारे में बहुत ही बेसिक सी बातें मैं आप लोगों को बताऊंगा। एनसीसी जो है उसके अंदर में आर्मी, एयर, आर्मी, एयरफोर्स और नेवी, तो यहां पर तीनों की तीनों जो फोर्सेज हैं वो यहां पर इंगेज रहती है। हमारे देश के जो सिटीजन हैं उनको एक तरीका ये कोशिश की जाती है कि कैसे हम लोग अपने देश के सिटीजन को एक आर्मी से रिलेटेड हम लोग कनेक्टिविटी यहां पर प्रोवाइड कराएं। ये एग्जिस्टेंस में आई थी नेशनल कैडेट कॉर्प्स जो है ये 1948 में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी। हमारे देश के स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी के अंदर में ये आप लोगों को यहां पर देखने को मिलता है। इतने सारे एनसीसी, एनसीसी, एनसीसी के छात्र हैं हमारे यहाँ पर, क्या बात है, बहुत बड़ा रोल प्ले किया गया था कोविड नाइनटीन के टाइम पर। सैल्यूट है यार, आप लोगों ने काफी एक तरीके से उस टाइम पर चीजें की बेसिकली देश के लिए। नेशनल कैडेट कॉर्प्स जो है एनसीसी, ये 1948 में बनाया गया मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में, हमारे देश के अंदर में देखने को मिलता है। इसका फायदा क्या है, हमारे देश के अंदर में जब इसमें आप लोग जाते हैं तो एक कैरेक्टर, एक क्रेज, एक तरीके से कॉमरेडशिप, यानी कि एक तरीके से किस तरीके से दिक्कत में किसी की हेल्प कर सकते हैं, डिसिप्लिन आप लोग के अंदर में आता है, लीडरशिप आप लोग के अंदर में आता है, सेक्युलर आउटलुक रहता है क्योंकि किसी रिलीजन से रिलेटेड नहीं है यहाँ पर ये ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। स्पोर्टमैन स्पिरिट आती है इंसान के अंदर में, सेल्फलेसनेस आती है कि हाँ दूसरों की हेल्प करनी है, तो ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। किसी के पास में एनसीसी का सी सर्टिफिकेट है, बताइए जरा, किसी के पास में एनसीसी का सी सर्टिफिकेट तो बताइए। हेडक्वार्टर आप लोगों को देखने को मिलेगा इसका बेसिकली दिल्ली के अंदर में, और डायरेक्टर जनरल रैंक के जो आर्मी ऑफिसर हैं वो यहां पर इसको हेड करते हैं, ठीक है। तो ये लेफ्टिनेंट जनरल बेसिकली नहीं, लेफ्टिनेंट जो लेफ्टिनेंट जनरल जो रहते हैं वो यहां पर इसके डायरेक्टर जनरल बनते हैं आर्मी जो रैंक के बेसिकली। तो ये आप लोग याद रखना। इसके बारे में जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो यहां पर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर स्टार लगा लेना। सेखतकर कमेटी ने अभी रिसेंटली यहां पर बात की थी कि कैसे हम लोग यहां पर इंप्रूव कर सकते हैं एनसीसी कैडेट्स की जो एफिशिएंसी होती है। इनके द्वारा कुछ और भी रिकमेंडेशन दी गई थी और ये रिकमेंडेशन क्वेश्चन में पूछी गई थी रिसेंटली अभी, ये याद रखना। सेखतकर कमेटी ने बोला था कि मिलिट्री फार्म और जो आर्मी पोस्टल स्टेब्लिशमेंट है उसको यहां पर क्लोजर करने की बेसिकली बात की गई थी। लंबे समय से चल रहा था पर उसका कोई यूटिलाइजेशन था नहीं अभी, ठीक है। इनहेंस कैसे कर सकते हैं रिक्रूटमेंट, खासकर क्लेरिकल स्टाफ का या फिर ड्राइवर का आर्मी के अंदर में, इसके बारे में बात की थी। रिकमेंडेशन दी गई थी रोल ऑन डिफेंस बजट के बारे में भी कि कैसे हम लोग यहां पर अपना एनफ कैपिटल एक्सपेंडिचर अवेलेबल करा सकते हैं ताकि अपनी फोर्सेज को हम लोग मॉडर्नाइज कर सके, क्योंकि मैक्सिमम वेपन हम लोग डिपेंडेंट रहते हैं दूसरे देशों के ऊपर, तो उसको कैसे लेकर चल सकते हैं हम लोग यहाँ पर। क्या बात है, देखो छोड़ के भागना स्टार्ट हो गए, 1.3 पे आ गए, सही है बेटा। <laughs> ये जो भाग रहे हैं ना, इनको पता चलेगा जब एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं ना, कईयों को तो ये लगता है, ये मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगता है, मतलब ऐसा कौन सा काम है पढ़ते पढ़ते छोड़कर भाग जाते हैं, ऐसा कौन सा, मैं सोचता हूं कि ऐसा कौन सा इंपॉर्टेंट काम इनकी जिंदगी में हो रहा होगा चलिए जो भी है आगे बात करते हैं यहाँ पर इसके बारे में। तो ये एनसीसी के बारे में आप लोग बेसिक याद रखना है यहाँ पर। अभी अगर बात करें नेशनल कैडेट कॉर्प्स के बारे में, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ये एक वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें रिक्रूटमेंट होते हैं हाई स्कूल हर जगह से, आप लोगों को फोर्स नहीं करता कोई इसमें आप लोगों को जाना है, ठीक है। मेरा दुर्भाग्य ये रहा कि मेरे स्कूल में ये नहीं देखने को मिलती थी, ठीक है। गाँव में था बेसिकली स्कूल, तो इसलिए यहाँ पर देखने को मिले। और आगे फिर तो पता ही है इंजीनियरिंग वगैरह में ये चीज़ें कौन ही कराता है, ठीक है। यहाँ पर अगर बात करें यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में तो डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर में आता है। और नेशनल कैडेट कॉर्प्स के हिसाब से अगर बात करें तो 1948 के हिसाब से आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? 1 2 2 3 1 3 या फिर all of the above, A B C या फिर डी में सही आंसर क्या है आप लोगों को यहां पर यह बताना है, ठीक है। तो सही आंसर बताइए क्या है? सही आंसर यहां पर देखने को मिलेगा डी, एग्जैक्टली ये बात ये होना चाहिए ना, बिल्कुल आंसर सटीक से निकल के आना चाहिए। एक और इंपॉर्टेंट न्यूज है यहां पर इंटरनेशनल शुगर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। तो शुगर जो कि मीठा खाना सबको पसंद है, आपको भी होगा, मुझे तो गुड़ और छाछ मिल जाए, उन्हें कहते हैं अध बिलोई दही। किसने सुना है अध बिलोई दही? मतलब जब दही होती है उसको बिलो देते हैं ना थोड़ा सा, उसमें मथनी यानी कि उसमें बेसिकली रई डालकर और उसको पिया करो गुड़ के साथ में, मतलब मॉर्निंग के टाइम में निकलती है, अगर गाँव में होते तो आप लोग समझ पाओगे क्या शानदार लगती है भाई साहब। गुड़ हो ताज़ा ताज़ा नया नया सा, और वो हो मतलब जिंदगी मतलब नहीं दिन बन जाए <laughs> मुझे तो इतनी शानदार लगती है यार, ठीक है। अभी यहां पर बात करेंगे शुगर के बारे में, इंटरनेशनल शुगर ऑर्गेनाइजेशन। तो इंटर यहां पर बात करते हैं किसके बारे में, इंटर गवर्नमेंटल बॉडी, ठीक है। तो एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है, 87 मेंबर देखने को मिलेंगे, 87% ग्लोबल प्रोडक्शन और 64% कंजप्शन और 92% एक्सपोर्ट और 34% शुगर इंपोर्ट, वो इन्हीं देश के आप लोगों को देखने को मिलेगा इस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर में जो आते हैं, ठीक है। मुझे नहीं पसंद, ये कौन है, कौन है गुस्ताख <laughs> जिसको ये पसंद नहीं है। देखो सबकी अपनी अपनी चॉइस होती है यार, ठीक है ना। मुझे अच्छा लगता है, आप लोगों को कुछ और अच्छा लगता होगा, तो बस यही मैं अपना बता रहा हूँ कि मैं कभी मिलने आऊँ तो मुझे यही खिला देना, मुझे चाय वाय मत पिलाना ज़्यादा, ठीक है। <laughs> अगर कभी मिलो तो पानी पिला देना, उससे अच्छा तो वो अच्छा है, ठीक है। हालांकि कईयों को चाय बहुत अच्छी बनाते हैं, कई सारे ऐसे हैं जो बहुत ही अच्छी चाय बनाते हैं। हाँ, काजू कतली खिला देना, वो भी अच्छी है, ठीक है, उसके लिए भी मैं खुश हूँ। <laughs> यहाँ पर बात करें आईएसओ, जो आईएसओ जो है यहाँ पर, ये एक तरीके से इंटरनेशनल नेगोशिएशन के थ्रू 1992 में यहाँ पर ये इस पिक्चर में आप बेसिक कंडीशन ये है कि कैसे हम लोग अगर शुगर से रिलेटेड जो इंडस्ट्री है उसको हम लोग मैनेज कर सकते हैं। तो ये फोकस आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो इसके बारे में हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं, ठीक है। शुगर कैन के बारे में अगर बात करें हमारे देश के अंदर में, ये आप लोगों के एरिया में शुगर कैन उगाया जाता है या फिर नहीं हमारे एरिया में उगाया जाता है। ये इतना रेनफॉल यहाँ पर होना चाहिए, सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश में, अभी रिसेंटली महाराष्ट्र ऊपर आ गया था, फिर से उत्तर प्रदेश ऊपर आ गया, गुजरात, तमिलनाडु, ये पांच राज्य आप लोग याद रखना, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका, गुजरात और तमिलनाडु। इंडिया लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, तो ये गर्व की बात है हमारे लिए, इसलिए मैं गुड़ खाता हूँ, ठीक है, क्योंकि हम लोग लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं। <laughs> खांड भी होती है यहाँ पर, मोलेसेस यानी कि खोई भी होती है, और इससे भी यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। तो यूपीएससी ऐसी ऐसी जगह से क्वेश्चन निकालेगी ना, जो आप लोगों को लगता है ना कई बार मैं फालतू की बातें बता रहा हूँ, ये फालतू की बातें आप लोगों को एग्जामिनेशन हॉल में जब क्वेश्चन आएंगे ना तब पता चलेगा। बहुत सारे क्वेश्चन देख रखे हैं, उससे पता चलता रहता है, इसलिए कई बार ये आप लोग समझ लिया करो ध्यान से, ठीक है। बातों ही बातों में बहुत कुछ पता चलता रहता है आप लोगों को। इसी के साथ में second largest agro based industry है हमारे देश के अंदर में आफ्टर कॉटन। कॉटन की सबसे बड़ी है, दूसरे नंबर पर आप लोगों को गन्ने की देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इसके लिए अगर आप लोगों से क्वेश्चन पूछे तो क्वेश्चन का आंसर भी आप लोग दे सकते हो। सबसे पहले तो इंटरनेशनल शुगर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बताइए कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। पहले में बोला गया 87% मेंबर 80, ये बेसिकली ये देखने को मिलेंगे और ये सारा वही फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है और इसको बनाया गया था इसके थ्रू यहाँ पर। तो आंसर क्या होगा इसका, A B C D F D, तो आंसर इसका आप लोगों को सी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर सी एस का। एक क्वेश्चन और है यहाँ पर जो कि आप लोगों को देखने को मिलेगा शुगर कैन के बारे में। शुगर कैन जो है रिक्वायर करता है हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट, ऐसे यूपीएससी पूछता है, ठीक है। इंडिया लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है और कंज्यूमर आप लोगों को देखने को मिलेगा। सेकंड लार्जेस्ट एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री देखने को मिलेगी आफ्टर कॉटन। यहां पर कौन सा आंसर सही है आप लोग बताइए जरा। यहां पर 1 2 2 3 1 3 या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो यहां पर भी आप लोगों को आंसर जो है वो डी देखने को मिलेगा, ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। एक छोटी सी न्यूज यहां पर हमारे देश के अंदर में बेसिकली बात की जा रही है किसके बारे में, 2.23 लाख करोड़ बाई करेंगे 97 तेजस और 156 ये प्रचंड। आप लोगों को याद होगा कि ये वो बेसिकली हमारे जहाज हैं जो हमारे ही देश के द्वारा यहां पर बनाए गए हैं। तो यहां पर डिफेंस एक्वाइजेशन काउंसिल, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था, डीएसी याद रखना। डिफेंस एक्वाइजेशन काउंसिल को हेड कौन करते हैं, हमारे डिफेंस मिनिस्टर हेड करते हैं। तो डिफेंस एक्वाइजेशन काउंसिल के द्वारा यहां पर यह स्टेप उठाया गया, ये आप लोग यहां पर याद रखना। डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप लोगों से यहां पर पूछे जा सकते हैं। तो इसके चलते आप लोग याद रखना कि इसके हेड होते हैं डिफेंस एक्वाइजेशन काउंसिल के डिफेंस मिनिस्टर, और उनके द्वारा बोला गया कि हम लोग अपने ही देश में से ये चीजें खरीदेंगे, ये आप लोग यहां पर याद रखना, अपने ही देश में से हम लोग ये चीजें खरीदेंगे, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। इसको लेकर कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। तो इससे फायदा क्या होगा, इससे सीधा सीधा ये फायदा होगा कि हम लोग सेल्फ डिपेंडेंट होते हुए यहाँ पर आप लोगों को नजर आएंगे। तो बेसिक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से यहाँ पर पूछा जा सकता है। तो हमारे देश में ये बनाई गई चीजें अपने ही देश से खरीद रहे हैं, तो कल को चलकर जो फ्रांस से हम लोग लेकर आ रहे थे अलग अलग देशों से, तो वो हम लोग नहीं लेंगे, हमारी डिफेंस इंडस्ट्री बढ़ती नजर आएगी। तो इससे काफी ज्यादा फायदा आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसको आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। <clears throat> इसका बेसिकली आगे बढ़ते हैं यहां पर, तो ये आप लोग यहां पर देख सकते हैं। तो ये आप लोग के लिए वोकेबलरी है, इनको आप लोग अटेम्प्ट कर लेना, ठीक है। तो ये है बेसिक चीजें। आई होप कि आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी आ गई होगी। बाकी एनसीईआरटी के कोर्स में जिसने इनरोल करना है अच्छे से इनरोल कर लीजिए, बेसिक चीजें आप लोगों की स्टार होती नजर आएगी। इसी के साथ में जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे फिर और भी चीजें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, तो आप लोग चीजों को एंजॉय करते हुए आगे बढ़ते रहिए। और जो भी आईबी का कोर्स ज्वाइन करता है उसकी क्लासेज जो है वो 4 से स्टार्ट होंगी। यूपीएससी इसी के साथ में सी सेट की क्लासेज चल रही हैं, टेस्ट सीरीज जो है वो आप लोग की देखने को मिल रही है, और बाकी और जो भी इंफॉर्मेशन होगी आप लोगों के साथ में शेयर कर दी जाएगी। इसकी पीडीएफ जो है टेलीग्राम पर आप लोगों को प्रोवाइड कराई जाएगी, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन पोस्ट किए जाएंगे, उसके साथ में आप लोग आंसर राइटिंग भी बेसिकली कर सकते हैं अगर आप लोग सीरियस होकर चीजों को लेकर चलना चाहते हैं। एटलीस्ट वीडियो में फीडबैक जरूर दिया करो, ठीक है।
जो भी आप लोगों को लगता है, ताकि चीजों को अच्छे से लेकर चला जा सके। तो आज का लेक्चर यहीं पर समाप्त करते हैं। मैं आशा करता हूं आप लोगों ने अच्छे से एंजॉय किया होगा, पर लेकिन आप लोगों ने मेरा दिल तोड़ दिया, आप लोगों ने जो है बेसिकली 15 का आंकड़ा पार नहीं किया। कल मैं आशा करता हूं 2000 का आंकड़ा पार करेंगे, 7 बजे एग्जैक्ट लेक्चर स्टार्ट करेंगे। तो देखता हूं कल कौन कौन टाइम पर आता है। हाउस द जोश, जोश आइए कि नहीं, टाइम पर आओगे कि नहीं, यस या फिर नो, बताइए जरा जल्दी जल्दी बताइए। <laughs> चलिए फिर आज का लेक्चर कैसा लगा रिकॉल जरूर कर लेना, जैसे ही वीडियो कंप्लीट होती है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कौन कौन से आर्टिकल आप लोगों को अच्छे लगे हैं, ठीक है। तो बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद। मौज लो, रोज लो।